शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
ए, ए, अरे ए, ए टांगे वाले, बहरा है क्या?
फरमाइए।
फरमाइए क्या? इतनी देर से चिल्ला रही हूँ, सुनाई नहीं देता क्या?
आप ए ए चिल्ला रही थी। आज के जमाने में ये बोलने पर तो जानवर तक नहीं आते, मैं फिर भी इंसान हूं।
Shut up you fool! गाड़ी लेकर तुम ही आए हो ना, तो फिर प्लेटफॉर्म पर सामान लेने क्यों नहीं आए? नए नए काम पर लगे हो क्या? जानते नहीं मैं कौन हूँ? मेरे सवाल का जवाब दो। मुंह में जबान नहीं है क्या?
मेरे बदले तुम्हारे मुंह में डबल लंबी जबान जो है ये काफी नहीं है?
लगता है बहुत चर्बी चढ़ गई है तुमको।
हाँ, रोज असली घी की बिरयानी बनाकर तुम जो खिलाती हो मुझे।
शट अप, अदब से बात करो मुझसे।
तुम भी इज्जत से बात करो।
उठाओ ये सामान और टांगे में रखो।
हाँ, थोड़ा नीचे चलो, चढ़ जाओ। जरा आगे सड़क के बैठो, पीछे वजन ज्यादा हो गया।
क्यों?
अरे पीछे पीछे पीछे, आगे वजन ज्यादा हो गया।
क्यों? ओहो, जल्दी चलो।
अरे रामपुर की भैंसन भैया, अरे रामपुर की भैंसन भैया,
आउच, you idiot brute, जरा संभल के चलो।
रानी भैंस ने देखा वो तो निकल गया भाई पानी।
अरे अरे मेरा सामान गिर गया, रोको ना। ओह my God, मेरा सारा सामान कीचड़ में गिर गया। मेरा सूटकेस, मेरे सब कपड़े। नालायक, बदतमीज, मेरे सब कपड़े तेरी वजह से खराब हुए। अब इन्हें कौन साफ करेगा, तू या तेरा बाप? इडियट फूल, गधा। अरे ओ टांगे वाले, अरे जरा रुको, रुको।
बस आज से हम लोगों का खेतों में काम करना बंद। अरे ठाकुर के वादों पे काम करते रहे तो हम लोग मर जाएंगे और ठाकुर के वादे कभी पूरे नहीं होंगे।
इसलिए दो वक्त की रोटी जब तक हमें नहीं मिलती, ठाकुर अपने वादे पूरे नहीं करता। हमारा कोई किसान खेत में नहीं उतरेगा, कोई फावड़ा उठाकर काम नहीं करेगा।
अरे नहीं नहीं रामू, ये क्या कर रहे हो? ऐसा मत करो। तुम लोगों को मजदूरी के ज्यादा पैसे चाहिए ना, तो मैं दिलवाता हूँ, मेरा वादा है। लेकिन तुम लोग काम शुरू करो।
इन्हीं देने दिलाने के वादों में बरसों बीत गए।
नहीं नहीं रामू, यह आखिरी बार है, इसके बाद तुम्हें शिकायत करने का मौका नहीं मिलेगा। ये देखो, पूरा उगा हुआ धान पानी में खड़ा है। अगर आज इसे काट कर सूखी जमीन पर नहीं डाला गया तो सब फसलें बर्बाद हो जाएंगी।
हो जाने दो, ठाकुर हमेशा हमारी जिंदगी की फसलें बर्बाद करता चला आया है। आज उसकी फसलें बर्बाद होने दो ताकि उसे भी एहसास हो कि तकलीफ क्या चीज होती है।
ये तो ठाकुर के तलवे चाटने वाला चमचा है।
अरे ये तो उसका जर खरीद गुलाम है, उसकी तरफदारी करेगा ही। जा रे गोविंद, बोल दे अपने ठाकुर को, जब तक हमारा हक नहीं मिलेगा हमारी तरफ से हड़ताल जारी रहेगी।
My darling brother Edward, come on, come on, come on. Catch the ball, ball, ball here, here, higher, higher, catch it. 1, 2, yeah, catch it. Come on.
वाह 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 वाह, कैसी औलाद तुमने मेरी झोली में फेंकी है, जो कुत्ते को भी ब्रदर बोलता है।
Yeah, Edward, my brother, my darling brother.
वाह, सुबह का नाश्ता कुत्ते के साथ, दोपहर का खाना कुत्ते के साथ, यहाँ तक कि रात का सोना भी कुत्ते के साथ है।
I love you, Edward. Come on, come on, come on. Edward, ta-da.
एक बात तो बताओ भागवत, कहीं बचपन में बच्चे बदल तो नहीं गए थे?
क्या मतलब?
अब मेरा मतलब है हमारा बच्चा किसी और के घर, कुत्ते का बच्चा हमारे,
अरे जरा तो जबान पर काबू रखो, जो मन में अनाप शनाप आता है बोलते रहते हो।
तो और क्या करूं? ये कोई औलाद है?
Hi, Dad. Hi, Mom.
अरे डैड और मम को मारो बम, पहले से दूर करो।
डैड ये तो आपका जुल्म है, आपको मेरी हर अदा से चिढ़ है।
अदा कैसी अदा? अरे जो इसे अदा कहे वो गधा है, गधा।
डैड
बस बस शक्ति, बहस मत करो, इसे ले जाकर बांध दो और चलकर नाश्ता करो।
come on brother.
मालिक,
क्या बात है गोविंद?
खेतों में मजदूरों ने हड़ताल कर दी, अड़कर बैठे हैं। जब तक उनका मुआवजा नहीं बढ़ाया जाता काम नहीं करेंगे।
ओ, क्या मुसीबत है।
डैड ये मजदूरों की जात है ही नमक हराम। जब भी कोई खास मौका आता है तो ऐसी एड़ीबाजी करते हैं। लेकिन आप चिंता मत कीजिए डैड, मैं दूसरे गांव जाकर दूसरे मजदूर लेकर आता हूं और इन सालों के मुंह में जूता मारता हूं। गोविंद तुम डैड को लेकर खेत पर जाओ, मैं मजदूर लेकर आता हूँ। चल एडवर्ड।
ये सब क्या है? इस तरह काम छोड़कर बैठना नमक हरामी है। आज तुम सब लोगों ने मेरा अपमान किया है, उस कानून की तौहीन की है जो पीढ़ियों से इस गांव के मजदूर मानते चले आ रहे हैं।
इन नमक हरामों को कानून सिखाने की कोई जरूरत नहीं है डैड। ये समझते खड़ी फसल से हमारी मजबूरियों का नाजायज फायदा उठा लेंगे, हरगिज़ नहीं। इनकी हड़ताल का मुंह तोड़ जवाब लेकर आया हूं मैं। ये मजदूर लेकर आया हूं पास के गांव से, ये काटेंगे फसल। शुरू हो जाओ।
ठहरो,
चलो भाइयों, डरते क्यों हो? मैं हूं ना, आओ मेरे साथ।
खबरदार, किसी ने भी खेत में जाने की कोशिश की तो पैर तोड़कर हाथ में दे दूंगा।
रवि,
आप बीच में मत बोलिए पिताजी, ये हम किसानों का आपसी मामला है। देखो भाइयों, ये ठाकुर, ये जमींदार बरसों से तमाम किसानों का हक छीनते आए हैं, इसीलिए हम लोगों ने काम बंद करने का फैसला किया है और आज हम लोगों का हक मारने के लिए तुम लोगों को बुलाया है। लेकिन याद रखना, यही हालत कल तुम्हारी भी हो सकती है। मेहनत हमारी माँ है, मजदूरी हमारा ईमान है। इस रिश्ते से हम सब भाई हैं। हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, हमें एक दूसरे को समझना चाहिए। हमें दिखाना है, एक दौलत वाला दूसरे दौलत वाले को धोखा दे सकता है, लेकिन एक मजदूर दूसरे को नहीं। फैसला तुम्हारे हाथ में है।
ठाकुर साहब, आप अपने फायदे के लिए हम किसान और मजदूर भाइयों को आपस में लड़वाना चाहते हैं, ऐसे कभी नहीं होगा। बेटे, हमें माफ कर दो, हमें मालूम नहीं था, वरना हम यहाँ कभी नहीं आते। चलो भाइयों।
बुज़दिलो, भाई मानो, जाओ, सब चले जाओ, मुझे किसी की कोई जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है किसी की। मैं खुद खुद फसल काट लूंगा। हरामी साले।
छोटे ठाकुर, तुम्हें सब कुछ करना मंजूर है, लेकिन इन गरीब मजदूरों को उनका हक देना मंजूर नहीं। अगर इनके सर पे प्यार से हाथ नहीं फेर सकते तो मत फेरिए, और तुम्हारी फितरत इन्हें मारने की है तो इनकी पीठ पर मारिए, पेट पर नहीं। अगर एक मुट्ठी अनाज तुम इनकी झोली में डाल दोगे तो इसके बदले ये लोग तुम्हें हजारों मन अनाज पैदा करके दिखाएंगे।
हजारों मन अनाज का लालच मत दो हमें। अपनी बात मनवाने के लिए हमारे फायदे का लालच दे रहे हो तुम, सियासी चाल चल रहे हो।
अरे भाड़ में गई इनकी चाल और भाड़ में गई ये फसल। सड़ती है तो सड़ जाए, लेकिन हम इनके आगे कभी सर नहीं झुकाएंगे, इनकी मांगे कभी कबूल नहीं करेंगे। चलो डैड,
ए अत्तर वत्तर विच्चा, ऐसे कैसे सड़ने देंगे छोटे ठाकुर? हम अभी और इसी वक्त फसल की कटाई शुरू करेंगे और अपने हक का अनाज लेकर बाकी अनाज तुम्हारी हवेली पर पहुंचा देंगे। चलो भाई शुरू करो।
मैं भी देख लूंगा।
माँ, ए माँ, लक्ष्मी कब आई?
भैया
ए मेरी बहना, मेरी प्यारी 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 बहना, तुझे देखकर ऐसा लगता है जैसे मन की सूखी खेती पर प्यार की बौछार पड़ गई।
क्या कर रहे हो? पानी गिर जाएगा, उतारो। पानी पी लो।
एक बात पूछूं, तुम दोनों साधु सन्यासी हो क्या? तुम लोगों को आने से पहले एक दूसरे का पता कैसे चल जाता है? थोड़ी देर पहले लक्ष्मी पानी लेने ये कहकर भागी कि भैया आ रहा है, और तू आते ही पूछ रहा है लक्ष्मी कब आई।
माँ, इसे प्यार की वायरलेस कहते हैं। आंखों से देखे बगैर, हाथों से छुए बगैर मन के रेडियो पर खबर आ जाती है कि जिस बहन को दुनिया में सबसे ज्यादा चाहते हो वो आ गई। क्यों लक्ष्मी?
अच्छा अच्छा, तुम दोनों का प्यार से जी भर गया हो तो अब खाकर पेट भी भर लो। इसे देर हो रही है, जल्दी घर जाना है। तेरे जीजा जी इसका इंतजार कर रहे होंगे।
चलो भैया, आज मैं तुम्हें अपने हाथों से खाना खिलाती हूँ।
अरे नहीं नहीं, ऐसा मत करना, वरना मुंह को आदत पड़ गई तो कल से खाना गले से नीचे नहीं उतरेगा।
अरे कैसे नहीं उतरेगा? मुझे याद करते जाना और खाते जाना, कभी मेरी कमी महसूस नहीं होगी। चलो खाना खाते हैं।
चल,
<laughs>
अरे ओ बाप के दुश्मन, तू मुझे बुढ़ापे में इस गांव में आराम की जिंदगी गुजारने देगा या नहीं? आखिर तेरा इरादा क्या है? अरे मालिक के मामलों में दखल देने की तुझे जरूरत क्या है? तू क्या अपने आप को इस गांव का ठाकुर समझता है, जमींदार समझता है?
अरे हुआ क्या है, क्या क्या है इस बेचारे ने जो आते ही इस पर बरसना शुरू कर दिया?
ये बेचारा एक दिन हमारे मुंह का चारा छीन कर रहेगा।
पर आखिर हुआ क्या है?
अरे किसका अनाज कौन कहां ले जाए, इससे इसे क्या मतलब? अब ये मालिक लोगों के मुंह लगने लगा है, उन्हें धमकियां देने लगा है। वो तो मेरा मुंह देखकर माफ कर दिया इसे उन्होंने।
वरना क्या सूली पर चढ़ा देते?
देखा देखा, इसी तरह ये जबान को लगाम नहीं देता और इसीलिए मुझे उनके सामने सर झुकाकर खड़ा रहना पड़ता है। अरे वो खानदानी बड़े लोग हैं।
तो क्या हुआ? हाँ? तो क्या हुआ? इनको खानदानी गुलामों की तरह गुलामी करके उनके पैर दबाने की क्या जरूरत है? जो सेवा चाकरी उस बड़े आदमी की पत्नी को करनी चाहिए, तुम्हारा बाप क्यों करता है? ये कहकर लोग मेरे मुंह पे थूकते हैं। जी करता है चुल्लू भर पानी में डूब मरूं।
अरे हम लोग जो अनाज खाते हैं वो उनका दिया हुआ है, ये बात हमें भूलनी नहीं चाहिए।
उसके बदले में दिन रात गधों की तरह मेहनत भी करते हैं, ये बात भी उन्हें भूलनी नहीं चाहिए।
ओ, मैं कह कहकर थक गया, ये अपना रवैया बदलता नजर नहीं आता।
और मैं भी सह सह कर थक गया, लेकिन ये अपना लेक्चर देना बंद करते नजर नहीं आते।
बस बस बस, बाप बेटा झगड़ना बाद में, पहले चलकर खाना खा लो।
अरे भाड़ में गया तेरा खाना, मुझे नहीं चाहिए।
भैया तुम तो खा लो।
अरे भाड़ में गया तेरा खाना, मुझे नहीं चाहिए।
मैं कहती हूँ तुम दोनों अपना गुस्सा खाने पे क्यों निकालते हो? चलो उठकर खाना खा लो।
इस घर का खाना हराम है मुझ पर।
मैं कहती हूँ तुम खाना खाने चलोगे या नहीं?
अरे कह दिया ना, चली जाओ यहां से चुपचाप।
पहले खा लो फिर झगड़ना भैया।
इस घर का खाना हराम है मुझ पर। मैं कहता हूं चली जा चुपचाप यहां से।
अगर ये दोनों खाना नहीं खाएंगे तो हम दोनों भी नहीं खाएंगे। बिल्कुल।
अच्छा बाबा, आता हूं।
अच्छा बाबा, आता हूं।
नहीं, बचाओ, नहीं, बचाओ, नहीं, बचाओ, बचाओ।
मिट्ठू मियाँ पेरू खाएगा, मिट्ठू मियाँ मिर्ची खाएगा। बड़ा नटखट है, बहुत सताता है, हाथ नहीं आता है। आजा आजा मेरे, आजा आजा मेरे मिट्ठू मियाँ, तुझे पिंजरे में बंद कर लूं। आजा आजा मेरे मिट्ठू मियाँ, तुझे पिंजरे में बंद कर लूं। मिट्ठू मियाँ से मीठी मीठी, मिट्ठू मियाँ से मीठी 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 बातें मैं चंद कर लूं। आजा आजा मेरे मिट्ठू मियाँ, तुझे पिंजरे में बंद कर लूं। मिट्ठू मियाँ से मीठी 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 बातें मैं चंद कर लूं। आजा आजा मेरे मिट्ठू मियाँ, तुझे पिंजरे में बंद कर लूं। जब जब मेरे सामने आए, अंग अंग में दर्द जगाए, जब जब मेरे सामने आए, अंग अंग में दर्द जगाए, दिन भर तेरी याद सताए, याद में तेरी नींद आए। दिल में समा जा मेरे, खोल के दिल का दरवाजा। आ आ आ आ aaja aaja mere mitthu miyan, तुझे पिंजरे में बंद कर लूं। aaja aaja mere mitthu miyan, तुझे पिंजरे में बंद कर लूं। डरता है या शर्माता है, जुल्मी पुर से उड़ जाता है। डरता है या शर्माता है, जुल्मी पुर से उड़ जाता है। यहाँ वहाँ तो छुप जाता है, इधर उधर तो मुड़ जाता है। मैं हूँ प्यासी बंजर धरती, प्यार का बादल बन कर छा जा जा छा छा छा। aaja aaja mere mitthu miyan, तुझे पिंजरे में बंद कर लूं। मिट्ठू मियाँ से मीठी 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 बातें मैं चंद कर लूं। aaja aaja mere mitthu miyan, तुझे पिंजरे में बंद कर लूं। aaja aaja mere mitthu miyan, तुझे पिंजरे में बंद कर लूं।
हट! लगता है शर्म बेचकर खा गई।
<laughs> अरे जालिम, जब मन में प्यार की आग लगती है तो शर्म की चिता पहले ही जल जाती है। और अब तो मेरा रोम रोम इस आग में जल रहा है रवि। इस शरीर के पैमाने में जो जवानी की शराब उछल रही है, आज उसे पी ही डालो।
खामोश! दोबारा ऐसे गिरे हुए बेशर्मी के शब्द मुंह से निकाले तो तेरा चेहरा ऐसे बिगाड़ दूंगा कि लोग तुझसे डरने लगेंगे। अगर मन में पाप की आग है तो जा, किसी पापी आदमी को ढूंढ ले।
ठीक है।
मालिक, मालिक, बहन जी ने आपको आराम करने को कहा है और आप है कि 3 घंटे से ऐसे चले जा रहे हैं कि जैसे।
ऐसे जैसे घोड़े ने घास की बजाय 2.5 मन खुजली के पत्ते खा लिए हों।
हाँ,
खाना खाने के बाद हजम करने के लिए पैदल चलना चाहिए। मगर आप तो इतना चल रहे हैं कि खाना पेट से उतरकर पांव में आ जाएगा और आपके पांव भारी हो जाएंगे।
हाँ, हाँ।
पाँव भारी, लुबान, गाल।
जी जी हाँ कुर्बान, हाजिर है।
ये बात तो मुझे अभी बता रहा है जब मैं 150 मील पैदल चल चुका हूँ। अरे अब तो मेरे पैरों को भी चक्कर आ रही है।
देखिए, एक रोटी हजम करने के लिए आपको 2 मील का चक्कर लगाना पड़ता है। यहाँ तो आपने 10 पराठे, 5 अंडे और 2 सेर दूध इतना सब खा लिया है। अगर दौड़ नहीं लगाएंगे तो हजम कैसे होगा? और अगर हजम नहीं होगा तो पेट फूल कर सर्कस के तंबू की तरह बड़ा हो जाएगा।
ये क्या उठा लाए हो?
ये आपका बेटा है चंडी मामा।
मेरा बेटा इतना टूटा हुआ?
समाज मंदिर में कुश्ती लड़ रहा था, पहलवान ने उठा के पटक दिया और इसकी हड्डी टूट गई।
हाथ भी।
एक तो ये नालायक बगैर हड्डियों के पैदा हुआ था, दवाइयां खिला खिला के इसके शरीर में हड्डियां पैदा की, उधर ये समाज मंदिर वाले रोज इसकी हड्डियां तोड़वा देते हैं। अबे पतीले के खुरचन, जब ऊपर अकल बढ़ रही थी तो तू कहाँ था?
नीचे था।
चुप नालायक, एक तो तूने पैदा होने में 13 महीने लगा दिए और अकल एक महीने के लिए पैदा नहीं हो सकता था।
मालिक, लगता ही आपका बेटा नहीं किसी और का कैलेंडर है।
क्या कहा?
माफी चाहता हूँ, गाल हाजिर है।
मैं इस समाज मंदिर से तंग आ चुका हूँ, अब इसको तोड़वाना ही पड़ेगा।
छी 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 छी, क्या मुसीबत है। इस समाज मंदिर के शोर गुल से किसी दिन मेरा दिमाग फट जाएगा। सुबह में भजन, शाम में कबड्डी, रात में कवाली। ऐसा लगता है कि पड़ोस में किसी इंसान का नहीं शैतान का घर आके बस गया है।
अबे ओ चिल्लाओ मत पहलवानों, तुम लोगों को और कोई काम नहीं है क्या? सुबह शाम चिल्ला चिल्ला कर वर्जिश करते रहते हो। इस घर के अंदर आदमी रहते हैं, जानवर नहीं। खामोश।
और एक सवाल मैं आपसे करता हूं शक्ति सिंह जी, क्या इसे क्या कचरे का डब्बा समझ रखा है जो रोजाना घर का कचरा यहीं फेंकते हो? आज माफ कर देता हूं, मगर आइंदा अगर तुम्हारे घर का कचरा यहाँ आया तो तुम्हारा ये शानदार घर कचरे का डब्बा नजर आएगा, समझे?
क्या मतलब? एक तो हमारे घर के सामने कुश्ती का अखाड़ा बना दिया, ऊपर से अंदाज तो देखो महाराज के, क्या कुश्ती करने के लिए ये जगह मिली थी और कहीं नहीं मर सकते थे।
ए बाबू, तमीज से आवाज नीची करके शराफत से पेश आओ, वरना मैं अगर चिल्लाने पर आ गया ना तो तुम्हारे घर की ईंटें घबरा कर आपस में टकरा जाएंगी और उसके बाद गिर जाएगी। ये मेरी जगह है, यहाँ कुश्ती भी होगी, कत्ल भी होंगे और नौटंकी भी होगी। अगर तुमसे देखा नहीं जाता तो आंखें बंद कर लो, सुना नहीं जाता तो कान बंद कर लो, और बोला नहीं जाता तो अपना मुंह बंद कर लो, समझे?
अबे ओ अकल के अंधे, क्यों इसके मुंह लग के अपनी इज्जत का दिवाला निकाल रहा है? चलो अरे चलो,
साले, अबे चल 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 बे।
अगर आप उस गंदे झोपड़े को हटाने के लिए पंचायत को राजी नहीं कर सकते तो ये काम मुझे करने दीजिए, मैं खुद उस झोपड़े को आग लगा दूंगा।
बुजुर्गों ने कहा कि पड़ोसी के घर को आग लगाओगे तो खुद का घर भी जल जाएगा। तुम एक आसान काम क्यों नहीं करते? अपने भाई को क्यों नहीं छोड़ देते उन लोगों पर?
हैं भाई? अरे भाई मैंने तो एक ही बेटा पैदा किया था, ये दूसरा कहां से आ गया?
तुम्हारा वो बेटा जो ये बेटा बाजार से खरीद के लाया, मतलब कुत्तों की जात को शर्माने वाला ये कुत्ता।
चंडीदास, तुमने सोफे का सत्यानाश कर दिया, आराम से बैठ क्यों नहीं जाते?
अरे तो मैं क्या करूं, अपने इस बेटे को अपनी भाषा में समझाना।
अरे भाई
मामा घबराओ मत, ये कुत्ता आपको काटेगा नहीं। क्या है कि आपने इसको कुत्ता बोल दिया ना, इसलिए आपसे ये नाराज हो गया।
हाँ।
कुत्ते को कुत्ता नहीं बोलूंगा तो क्या शेर बोलूंगा?
मामा इसका भी नाम है आपकी तरह।
अच्छा, पैसे वालों की तरह कुत्ता भी नाम का दीवाना होता है क्या? क्या नाम है इसका?
मामा, अब मेरा मतलब एडवर्ड।
अच्छा, एडवर्ड, क्राफर्ड, बास्टर्ड, ये विदेशी नाम रखने की क्या जरूरत है? कोई देसी नाम नहीं रख सकते थे? भोगोचन टेढ़ी दुम वाला, काटूचन 14 इंजेक्शन वाला, चट्टी चंद निकम्मे चंद।
मामा आप जब देखो मजाक करते रहते हैं।
अरे यार चंडीदास क्या बात है भाई, आज समाज मंदिर के खिलाफ बड़ा जहर उगल रहे हो तुम।
लोन
आए जी।
अजी शहर से क्या शहर उगलूं? एक तो बड़ी मुश्किल से मेरी शादी हुई, शादी के बाद बड़ी मुश्किल से मेरी औलाद हुई, उसके बाद बड़ी मुश्किल से मैंने उस औलाद को बड़ा किया। अब आए दिन समाज मंदिर के बंदर उस औलाद का कोई ना कोई कल पुर्जा तोड़ देते, जैसा मेरा घर न हुआ कोई टूटी फूटी गाड़ियों का गैरेज हो गया। अब कल उसकी हड्डी तोड़ दी, अब मैं रोज नई हड्डियां कहां से लाऊं?
कहां से ला?
आप तुम उनके मुंह पर झाड़ू क्यों नहीं फेरते? निकाल बाहर क्यों नहीं करते उन लोगों को?
अरे भाई मैं कुछ नहीं कर सकता चंडीदास। समाज मंदिर के नाम पर जो गुंडों का अड्डा चल रहा है वो जमीन रवि की है। तो ये कि वो जमीन रवि को अपने दादा से विरासत में मिली है और वो ये जमीन बेचने को कभी तैयार नहीं होगा।
ठाकुर साहब, जब गोविंद की बेटी की शादी थी तो तुम्हें याद है तुमने उसको 5000 रुपया कर्जा दिया था?
हाँ याद है। तो फिर?
तो तुम उस पर दबाव डालो कि फौरन वो कर्जा लौटा दे।
उसके पास पहनने के लिए दूसरी धोती नहीं है, वो 5000 कहां से लौटाएगा?
तो तुम उससे कहो कि अपने बेटे को तुम्हारे यहाँ नौकरी पे भेजे ताकि तुम उसकी पगार से आहिस्ता आहिस्ता अपने कर्ज की रकम वसूल कर सको। और एक मर्तबा वो यहाँ आया, मतलब शिकारी की जाल में बिगड़ा हुआ शेर फंसा, फिर तुम उसका गुरूर निचोड़ लेना, घमंड निकाल देना, दांत उखाड़ देना, पंजे निकाल देना, और एक महीने वो बिगड़ा हुआ शेर शराफत की बकरी बन जाएगा। अरे फिर वो समाज मंदिर का झोपड़ा तो क्या, अपने बाप का थोड़ा भी करेगा।
अरे वो तेरे दादा की जमीन है ना जो तेरे नाम पे है, जहां तूने समाज मंदिर बनवाया है, वो ठाकुर साहब चाहते हैं वो जमीन तुम उन्हें दे दो। कहते हैं उनसे लिया हुआ सब कर्जा उतर जाएगा।
आग लगे उनके चाहने को, जमीन तो क्या, एक मुट्ठी भर मिट्टी भी नहीं मिलेगी वहां की।
अरे बेटे, हमें क्या करना उस जमीन के टुकड़े को? उनकी हवेली के बगल में हमें घर थोड़ा बनाना है। दे दो उनको जमीन और खत्म कर दो इस झगड़े को।
मां तुम नहीं जानती, किसी भी तरह कुछ ना कुछ तिगड़म चला के उस जमीन को हथिया लेना चाहते हैं, क्योंकि उनकी बड़ी हवेली के बगल में हमारी छोटी सी झोपड़ी उनकी आंखों को चुभती है, उनकी शान में फर्क डालती है। सोचा होगा ये तो ठहरा गोबर गणेश, जो मर्जी इनसे करवा लो।
हाँ हाँ, मैं गोबर गणेश ही सही, ये तो अकल का खजाना है ना।
इससे पूछो बाप का कर्जा कैसे चुकाएगा।
कैसे भी चुका दूंगा। इनसे कहो थोड़ी सी मोहलत और ले ले।
अरे मोहलत मिलने से पैसा कहां से आएगा, पूछो इससे। कहीं चोरी करनी होगी या डाका डालना होगा।
इनका बेटा ठाकुर के बेटे की तरह आवारा कामचोर निखट्टू नहीं है। मेरे बाजू में दम है और कलेजे में हिम्मत। कहीं भी मेहनत मजदूरी करूंगा और किसी भी तरह कर्जा अदा कर दूंगा।
अरे जिद की आग से गरीबों के घर जल जाते हैं, चूल्हे नहीं। कहो इसे, इसे अलग से मेहनत मजदूरी करने की क्या जरूरत है? हम दोनों एक ही जगह काम करेंगे तो कर्जा जल्दी उतर जाएगा।
अत्तर बत्तर मिच्चा, अब आई बात समझ में। घुमा फिरा कर यही दांव खेलेंगे, ये मालूम था मुझे। अरे माँ कुछ समझी, इनकी तरह ठाकुर के पैरों की मालिश करने वाला गुलाम बनाने का प्लान बना जा रहा है। हाँ? इनसे कह दे इस जन्म में ये हो नहीं सकता। ये गुलामी का सिलसिला इस पीढ़ी से खत्म हो जाए तो ही अच्छा है।
ठीक है, अगर पैसे नहीं देंगे तो वो लोग मुकदमा दायर करेंगे हमारे खिलाफ। मैं तो अदालत में साफ साफ कह दूंगा मेरे पास पैसे नहीं और मैं खुशी खुशी जेल चला जाऊंगा।
हाँ, अगर ये जेल गए तो इनसे कह दे इनके साथ साथ मैं भी जेल जाऊंगा, लेकिन उन सब सालों को कत्ल करके।
क्या? इससे तो अच्छा है इससे कहो कि बाप की चिता को आग लगाने का काम जो किसी भविष्य में इसे करना पड़ेगा वो आज ही कर डाले।
ये तुम क्या कह रहे हो?
एक ही दिन में सब कर्जे चुक जाएंगे, इसके भी और मेरे भी।
पिताजी, आपने ये कर्ज मेरी खातिर लिया था ना, मेरी शादी के लिए। इस बिना पर आप और भैया क्यों झगड़ते हैं? लीजिए ये जेवर लीजिए, इन्हें बेचकर उनका कर्ज अदा कर दीजिए।
लक्ष्मी, क्या बेहुदा बात कर रही है? तेरा भाई अभी जिंदा है। तूने कैसे सोच लिया कि तेरा भाई तेरे गहने बेचने के लिए राजी हो जाएगा? हाँ, कह दे पिताजी से, तेरी खातिर मुझे ठाकुर के यहाँ काम करना मंजूर है। जिन ठाकुरों को ये बरसों से गुलामी करते आए हैं, कहते इनका बेटा भी कल से उनकी गुलामी करने आ रहा है, उनके जूते साफ करने की नौकरी के लिए राजी हो गया है।
ये कुत्ते के कान में क्या झांक रहे हो? कोई पैसा वैसा गिर गया क्या अंदर?
नहीं मामा, इसके कान में दर्द है।
अरे रे रे, दर्द है। हाँ, भाई के दर्द भाई नहीं पहचानेगा तो और कौन पहचानेगा।
देखो मामा।
अरे क्या देखूं, मैं तुझे उस जमाने से देख रहा हूं जब तू इतना सा नंगा घूमा करता था। वैसे कपड़े पहनकर तो कोई खास फर्क नहीं पड़ा है।
मालिक।
वाह भाई वाह गोविंद, तुम तो इसे हाथ हाथ ले आए। भाई मुआवजा वगैरह क्या मिलेगा सब समझा दिया ना इसे?
मेरा नाम ए नहीं रवि है।
गोविंद, अपने बेटे से कहो खामखा तकरार टंटा ना करे, लगन से काम करे।
जी मालिक। जा तू बगीचे में जाके मेरा इंतजार कर, मैं आके तुझे काम समझा देता हूँ। हाँ?
अबे और रवि के बच्चे।
क्यों बे शक्ति के बच्चे?
रवि,
बुरा लगा ना? इसी तरह मुझे भी बुरा लगा, इसलिए इज्जत दो और इज्जत लो। मुझे रवि कहकर पुकारो।
ओ हो हो, महाराजा राज राज श्रीमान रवि साहब, अब आप कृपा करके अपना काम संभालेंगे।
अवश्य हुजूर।
पिताजी, अबे तुम्हें कहकर पुकारना, कुत्ता गधा कह के गाली देना, ये सब हरकतें आप अपने तक ही महदूद रखिए। मैं यहां सिर्फ अपनी बहन की खातिर काम करने आया हूं, इसे जरा समझा देना।
बड़ी देर लगा दी पेड़ गिराने में। ठीक है, इसके छोटे छोटे टुकड़े करके शाम को हवेली में पहुंचा दो। गोविंद तुम यहीं ठहरो और इससे डट के काम करवाओ।
जी जी मालिक। ठहरो बेटा, ठहरो। देख
आपकी ये उम्र काम करने की नहीं है।
बेटा, तूने भी तो आज तक कभी ऐसा काम नहीं किया था, और आज एक ही दिन चार आदमियों का अकेले काम कर रहा है तू।
अच्छा ना पिताजी, मेरा बाप अपनी इज्जत नहीं रख सका, कम से कम मैं अपने बाप की इज्जत तो रख सकता हूं। उन मगरूर लोगों को सबक सिखाने का अच्छा मौका मिला है।
मगर तुझे यह बुरा मौका दिलाने वाला ये तेरा बदकिस्मत बाप है बेटे, मैं हूं। भगवान, देख देख तेरी हथेली में कितने छाले पड़ गए हैं। तेरी माँ देखेगी तो खून के आंसू रोएगी।
जुल्म की कुल्हाड़ी ने कितने माओ के लालों के खून बहाए हैं, आज तक उन माओ के दिलों पर क्या बीतती होगी कौन जाने। खैर, अब जाइए खाना खा लीजिए, मुझे काम करने दीजिए। जाइए।
क्या कंचन बेटी आ रही है?
हाँ, तार आया है, लिखा है स्टेशन पर गाड़ी भेज देना।
हाँ तो ठीक है, तुम भी जवाबी तार दे दो कि स्टेशन पर गाड़ी पहुंच जाएगी।
वाह, महीनों से कह रहा हूं कि एक कार खरीदो, लेकिन नहीं। आज अगर मेरे पास कार होती तो कल मैं अपनी बहन को लेने के लिए खुद स्टेशन जाता।
हाँ भाई, कार भी ले लेंगे, लेकिन पहले हमारी बिटिया रानी को तो आने दो।
ए, ए, अरे ए टांगे वाले, बहरा है क्या?
फरमाइए।
फरमाइए क्या? इतनी देर से चिल्ला रही हूँ, सुनाई नहीं देता क्या?
आप ए ए चिल्ला रही थी। आज के जमाने में ये बोलने पर तो जानवर तक नहीं आते, मैं फिर भी इंसान हूं।
Shut up you fool! गाड़ी लेकर तुम ही आए हो ना, तो फिर प्लेटफॉर्म पर सामान लेने क्यों नहीं आए? नए नए काम पर लगे हो क्या? जानते नहीं मैं कौन हूँ? मेरे सवाल का जवाब दो। मुंह में जबान नहीं है क्या?
मेरे बदले तुम्हारे मुंह में डबल लंबी जबान जो है ये काफी नहीं है?
लगता है बहुत चर्बी चढ़ गई है तुमको।
हाँ, रोज असली घी की बिरयानी बनाकर तुम जो खिलाती हो मुझे।
शट अप, अदब से बात करो मुझसे।
तुम भी इज्जत से बात करो।
उठाओ ये सामान और टांगे में रखो।
हाँ, थोड़ा नीचे चलो, चढ़ जाओ। जरा आगे सड़क के बैठो, पीछे वजन ज्यादा हो गया।
क्यों?
अरे पीछे पीछे पीछे, आगे वजन ज्यादा हो गया।
क्यों? ओहो, जल्दी चलो।
अरे रामपुर की भैंसन भैया, अरे रामपुर की भैंसन भैया,
आउच, you idiot brute, जरा संभल के चलो।
की रानी भैंस ने देखा वो तो निकल गया भाई पानी।
अरे रे रे, मेरा सामान गिर गया, रोको ना। ओह my God, मेरा सारा सामान कीचड़ में गिर गया। मेरा सूटकेस, मेरे सब कपड़े। नालायक, बदतमीज, मेरे सब कपड़े तेरी वजह से खराब हुए। अब इन्हें कौन साफ करेगा, तू या तेरा बाप? गधा। अरे ओ टांगे वाले, अरे जरा रुको, रुको।
अरे क्या हुआ बेटी, रो क्यों रही हो? अरे क्या हुआ, गिर गई कहीं? चोट लग गई क्या?
तो क्या गाड़ी उलट गई?
नहीं,
तुम रो क्यों रही हो?
वो बदमाश,
पहले जी भर के रो लो फिर बता देना, या फिर पहले बता दो फिर रो लेना।
अरे क्यों धमका रही हो बच्ची को? एक तो बेचारी पहले सहमी हुई है। हाँ बेटी बताओ क्या बात है, क्या बात?
वो गाड़ी वाला इडियट, उसने गाड़ी ऐसे भगाई, ऐसे भगाई कि मैं गाड़ी से नीचे कीचड़ में गिर गई और मेरे सारे कपड़े।
कंचन, ये
भैया, भैया तुम उस बदमाश को बिल्कुल मत छोड़ना, उसने मेरा बहुत अपमान किया।
ऐसा सलूक किया तुम्हारे साथ, जान से मार डालूंगा मैं उसे।
बस करो बस, अगर इतना ही ख्याल था अपनी बहन का तो खुद भी चले जाते। मेरे इतना जगाने की कोशिश की, उस वक्त तो कह दिया किसी और को भेज दो, खुद कंबल ओढ़ कर सो गए। और अब दिखाने के लिए हवा में हाथ पैर मार रहे हैं। और इनके मुंह से कौन से फूल बरसते हैं? इन्होंने जरूर कुछ किया होगा। क्या किया?
वो चलते वक्त गाड़ी झटके खा रही थी तो मैंने कहा you idiot, आराम से गाड़ी चला। उसके बाद मेरा बैग कीचड़ में गिर गया और मैंने सिर्फ ये कहा कि अब ये कपड़े तेरा बाप धोएगा।
वाह, इसे कहते हैं जवाब।
हाँ,
देखा मेरी बेटी की बहादुरी को।
जी हाँ, दुनिया में कौन सा नालायक मर्द होगा जो एक लड़की के मुंह से ऐसी बेहुदा बात सुनकर गुस्से में ना आए। और अभी फिर भी बहुत खुददार है। लड़कियों को अपनी जबान काबू में रखनी चाहिए।
ओहो, फिलहाल तुम अपनी जबान काबू में रखो।
आप हमेशा मेरी जबान बंद करना चाहते हैं क्योंकि वो सच बोलती है।
ओहो, देखा गोविंद, हमने तुम्हारे बेटे पर भरोसा करके उसे स्टेशन भेजा और उसने ऐसा बर्ताव किया हमारी बिटिया के साथ।
डैडी, आप उसे फौरन यहाँ बुलाकर उसकी खबर लीजिए और खूब कड़ी सजा देकर उसे नौकरी से निकाल दीजिए। अगर वो यहाँ काम करेगा तो मैं यहाँ नहीं रहूंगी, फौरन शहर चली जाऊंगी।
नहीं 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 बेटी, मैंने कितनी तकलीफों से, कितनी तरकीबें आजमा कर, कितनी धमकियां दे देकर उसे अपने काबू में किया है और उसे नौकरी करने पर आमादा किया है। अगर आप उसे नौकरी से निकाल देंगे तो मेरे सारे किए किराए पर पानी फिर जाएगा।
तो क्या उसे ऐसे ही छोड़ देंगे?
नहीं नहीं, छोड़ेंगे नहीं, बल्कि उसे अपनी मुट्ठी में रखकर उसे सबक सिखाएंगे। तुम फिक्र मत करो बेटी, फिलहाल तुम थक गई हो। देखो तुम्हारी माँ ने तुम्हारे लिए गरम गरम नाश्ता बनाया, जाओ जाकर खा लो।
खाने से पहले जरा ये सड़े हुए कपड़े उतारो और नहाओ, और ये सामान लेती जाना।
ठाकुर साहब ने तुझ पे विश्वास करके तुझे उनकी बेटी को लाने के लिए स्टेशन भेजा तो तूने और ही गुल खिला। अरे तू मर्दों के साथ इज्जत से नहीं पेश आ सकता तो कम से कम लड़कियों के साथ तो इज्जत का बर्ताव कर।
पिताजी, इज्जत का बर्ताव दोनों तरफ से होना चाहिए।
ये सब कपड़े तेरी वजह से गंदे हुए हैं, ले अब धो इन्हें।
तू क्या मेरी जोड़ू लगती है जो मैं तेरे कपड़े धोऊं?
हाँ हाँ।
हाँ, अरे हाँ।
अरे रो मत, रो मत, रो मत बेटी, उसने नहीं धोया तो ना सही, मैं धो देता हूँ। हाँ, तू अंदर जा बेटी, जा।
सुना है इस साल दशहरे के त्योहार पर 50 फुट ऊंचा रावण खड़ा किया जाएगा, इसलिए आज के रावण का सर्वनाश करना है तो आज के राम को भी बहुत ताकतवर होना चाहिए।
नहीं वो तो होना ही चाहिए वरना।
तो फिर बोला बीच में
नमस्ते ठाकुर साहब।
नमस्कार नमस्कार, आओ आओ।
आ गए समाज मंदिर के बंदर। तुम लोग शायद शाम के लिए बड़े ठाकुर को निमंत्रण देने आए हो कि वो आए, साथ में छोटे ठाकुर को भी लाए और अपने इन मुबारक हाथों से रावण के पुतले में आग लगाए। बीच में मत बोलना,
और रावण भी
कहो बरखुरदार, क्या बात है?
हम लोग रामलीला कमेटी की तरफ से आपसे चंदा लेने आए हैं।
हाँ? हाँ, पुण्य के काम में तो हम सबसे आगे होते हैं। ये लो।
ये लोग गिन लेंगे, फिक्र मत करो। शाम को आके और ले जाना।
और देखो, एक बात का ख्याल रखना तुम लोग, रावण को आग लगाने का सौभाग्य मेरे ही बेटे को मिलना चाहिए, समझे?
क्यों नहीं ठाकुर साहब, छोटे ठाकुर साहब ही रावण के पुतले को आग लगाएंगे। अगर वो ये साबित कर दें कि इस गांव में वही सबसे ज्यादा शक्तिशाली और सबसे ज्यादा बलवान है तो वही रावण के पुतले को आग लगाएंगे।
गांव वालों, श्री शक्ति सिंह इस नारियल को, अबे नारियल दे रहे हो, इस नारियल को अपने फौलादी मुक्के से तोड़कर इसके भेजे का पानी भड़क से निकालने वाले हैं।
<laughs> है? ओ नारियल को, नारियल को।
अपनी ताकत का, अपने बुढ़ापे का, क्या है?
जवानी जवानी, हाँ जवानी।
किधर जवानी? हाँ जवानी मुजाहरा करेंगे, उसके बाद अपने हाथों से रावण को जला डालेंगे। रावण किधर है?
रावण, है वो रावण, वो रावण।
हाँ है कोई माई का लाल इनकी ताकत को ललकारने वाला? कोई भी नहीं है। आधा घंटे से आवाज दिया, कोई भी नहीं आया। लो खा जाओ, नहीं तोड़ दो। हाँ नारियल टूट गया, टूट।
हाथ टूट गया, हाथ टूट गया।
तुम्हें
अरे अरे बस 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 बस, ये नारियल का पानी नहीं, इनका पानी निकल गया।
दोनों नारियल हैं।
खैर अब मैं इस नारियल को अपने मुक्के से नहीं देखेंगे।
एक रावण को राम ने मारा, एक रावण को मैं मारूंगा। एक रावण को राम ने मारा, एक रावण को मैं मारूंगा। तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा। तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा। एक रावण को राम ने मारा, एक रावण को मैं मारूंगा। तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा। तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा। ये अनोखी रीत रे भैया, इस नीले आकाश तले, हर कोई एक बार जले, लेकिन रावण हर साल जले। ये अनोखी रीत रे भैया, इस नीले आकाश तले, हर कोई एक बार जले, लेकिन रावण हर साल जले। अब के बरस धरती के सर से, अब के बरस धरती के सर से मैं ये बोझ उतारूंगा। तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा। तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा।
जब अन्याय हुआ चली है न्याय की तलवार यहाँ, जब जब अत्याचार हुआ आया कोई अवतार यहाँ, जब अन्याय हुआ चली है न्याय की तलवार यहाँ, जब जब अत्याचार हुआ आया कोई अवतार यहाँ। राम न जाने कब आए, हाँ राम न जाने कब आए, मैं कब तक बात निहारूंगा, तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा, तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा। एक रावण को राम ने मारा, एक रावण को मैं मारूंगा, तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा, तेरी लंका आज उजाड़ूंगा, जय जय श्री राम पुकारूंगा।
बहन, कल रात भी तेरा पति घर नहीं आया ना? पूछ उससे कि वो रातों को कहाँ रहता है। जब पति अपनी पत्नी को छोड़कर रातों को बाहर रहता है ना, तो अक्सर वो रातें गुनाहों की आगोश में गुजरती हैं।
नहीं भैया, ऐसा मत कहिए, वो ऐसा कभी नहीं करेंगे।
मैं नहीं कह रहा हूँ, जिंदगी का तजुर्बा बोल रहा है।
आपका तजुर्बा गलत बोल रहा है, देखना वो आते ही होंगे। आप रात भर कहाँ थे और ये कौन है?
मैं जहन्नुम में था, तुमसे मतलब?
और ये मेरी जान है, मेरी माशुका है, आज से इसी घर में रहेगी। हाँ,
क्या? नहीं, ये यहाँ नहीं रह सकती।
मैं अपनी मर्जी का मालिक हूं, तुम कौन होती हो मुझे रोकने वाली?
मैं तुम्हारी पत्नी हूँ, अगर इसे इस घर में रखना है तो पहले मेरा खून कर दीजिए, नहीं तो मैं इस पापिन का खून कर दूंगी।
तेरी ये हिम्मत, मेरे मेहमान पर हाथ उठा दी।
होश में आइए, मेरा नहीं तो दुनिया का ख्याल कीजिए। लोग क्या कहेंगे? कोई कुछ नहीं कहेगा, ना सोचेगा, सिवाय तुम्हारे भाई के। वही है जो सारे गांव में हमारी बदनामी कर रहा है, अफवाहें फैला रहा है।
यही है वो जो अपने भाई की कान भरती होगी।
नहीं नहीं, ये झूठ है। ना मैंने भैया से कुछ कहा, ना भैया ने इस बारे में किसी से कुछ जिक्र किया।
मैं तुझे और तेरे खानदान को अच्छी तरह से जानता हूं। किसी के पीठ पीछे बुराई करने वाले को क्या सजा दी जाती है, आओ मैं तुझे बताता हूं। आओ।
मालिक, मालिक,
कमीने, तूने मेरी बहन को सलाख से जला डाला, आज इस सलाख से मैं तेरी आंखें फोड़ दूंगा।
नहीं भैया नहीं,
लक्ष्मी, इसके सर पे शराब और इश्क का भूत चढ़ा हुआ है, आज मैं तेरा भूत उतार दूंगा।
भैया।
ठीक है, यहां मैं इसे छोड़ देता हूं, लेकिन ये अय्याश शराबी का बच्चा कभी तो बाहर आएगा। इसे मैं वो मार मारूंगा कि जिंदगी भर चलने फिरने के लायक नहीं रहेगा। गांव के चौराहे पे बैठकर भीख मांगेगा ये।
क्यों? तुम कौन होते हो इन पर हाथ उठाने वाले? ये मेरे पति हैं, ये मुझे मारे, ये मेरी जान ले ले। इनको मेरी जिंदगी और मौत पर पूरा अधिकार है।
लक्ष्मी
जाओ, चले जाओ मेरे घर से और कभी दोबारा इस घर में कदम नहीं रखना।
लेकिन जाने से पहले इस घर के सुख को डसने वाली इस नागन को घर से बाहर निकाल कर जाऊंगा। सारे फसाद की जड़ ये साली। ये मेरी मेहमान है और ये मेरा घर है, तेरा नहीं, समझे?
भैया मैं तुम्हारे पांव पड़ती हूँ, चले जाओ यहाँ से, भगवान के लिए चले जाओ, चले जाओ यहाँ से।
चुप, चीखना और चिल्लाना मेरे घर में नहीं चाहिए। अगर किसी को इस घर में लाना या निकालने का हक है तो सिर्फ मुझे, समझे? और सुन रवि, इस घर के मालिक की हैसियत से मैं तुम्हारी बहन को यहां से निकाल रहा हूं। ले जाओ इसे, नहीं चाहिए मुझे औरत।
नहीं, भगवान के लिए ऐसा मत करिए, मुझे मत निकालिए, मैं घर के किसी भी कोने में पड़ी रहूंगी।
अगर तू अपने माँ बाप की असली औलाद है या तेरे अंदर रति भर शरीफ खानदान का खून है तो चुपचाप एक शब्द बोले बिना यहां से चली जाएगी। अब निकल जाए यहां से, चलो रमा। सुन लिया, तू पाप के तालाब में गंगा जल तलाश कर रही है, जहर से अमृत की आस लगाए बैठी है। चल बहन, इसके दिमाग पर शैतान ने गुनाह की मोहर लगा दी है। सच्चाई में इसे बुराई नजर आएगी और बुराई में सच्चाई। चल बहन घर चल, तेरा भाई अभी जिंदा है, चल।
ए, ए, ए!
जानवरों के हॉस्पिटल में पैदा हुई थी क्या? ए, ए किए जा रही है, इंसान की जबान में बोल नहीं सकती।
Shut up! रास्ता छोड़ो, मुझे यहाँ से निकलना है।
चेहरे पर लॉरी की हेडलाइट की तरह जो दो आंखें लगी हुई है ना, अगर उसे खोलकर देखोगी तो पता चलेगा कि ये रास्ता नहीं खेत है। जाना है तो उधर से जाओ,
बकवास नहीं चाहिए, मुझे इधर से ही जाना है।
और मुझे यहां अपना काम करना है।
आज तक मुझसे जिद करके कोई जीता नहीं है, मैं यहीं से ही जाऊंगी।
अरे वो पढ़ लिख कर जाहिलों को शर्माने वाली लड़की, अरे चप्पल पहनकर धान के पौधों को रोलते हुए जा रही है। अरे कभी कड़कती धूप में घुटने पर पानी में कमर झुकाकर पौधों को रोप कर देख, तब तुझे पता चलेगा कि
कड़कती धूप में कमर झुकाए अनाज बोएगी मेरी जूती। तो कौड़ी का किसान हमारे अनाज पर जीकर हम ही से जबान चलाता है। ये मेरी जमीन है, अगर मैं चाहूं मैं इसे रोंदूंगी, बल्कि 10-12 लोगों को बुलवाकर कुचलूंगी भी।
अरे अरे मालिक रुक जाइए, ये पाप है।
अरे इस घमंडी बाप की औलाद को पाप कौन समझाएगा? इसे ऊपर वाला ही समझाएगा।
कांटा।
हाँ, कोटो कोटो, 2 मिनट में समझा दिया ना ऊपर वाले ने, देखा? <laughs> अरे वो घमंड की मिट्टी से बनी हुई गुरूर की मूर्ति, तेरी अक्कड़ गरीबों पर चल सकती है लेकिन कुदरत के उसूलों पर नहीं। ये जो छोटे छोटे पौधे हैं ना, धरती माँ की संतान है। तू अगर इन्हें कुचलेगी तो धरती माँ कैसे बर्दाश्त करेंगी? हाँ, जा तुम दबाकर भाग, कहीं धरती माँ की गोद से सांप बिच्छू निकल आए ना तो डंग मार मार के ये गुलाबी रंग नीला कर देंगे। अरे ये क्या है? सांप, सांप, सांप!
माँ देखो तो ठाकुर साहब की बेटी आ रही है। आइए अंदर आइए।
नहीं
ये सब क्या है? इतनी कड़ी धूप में बिना चप्पल कहाँ से आ रही हैं आप? अंदर आइए ना।
नहीं नहीं, आज नहीं, फिर कभी होंगी।
ऐसा मत कहिए, घर तक आकर अंदर नहीं आए तो हमें बड़ा दुख होगा। थोड़ी देर के लिए आइए ना। संभाल के। माँ देखो तो कौन आया है, जल्दी आओ ना।
आप हमारे अहोभाग्य जो आपके शुभ चरण हमारी कुटिया में पड़े। आइए बैठिए ना।
नहीं नहीं, इस वक्त मैं जल्दी में हूँ, फिर कभी आऊंगी।
नहीं नहीं, ऐसे कैसे जाएंगे आप?
ऐसे नहीं जाइएगा, प्यास लगी होगी, कुछ तो पीकर जाइए।
नहीं नहीं, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए।
माँ तुम भी कमाल करती हो, मेहमानों से ऐसी बातें पूछी जाती है। जाकर ले आओ ना कुछ।
थोड़ी सी छाछ तो पीनी पड़ेगी।
लाओ तो सही पहले तुम, जल्दी ले आओ।
अच्छा।
हाँ, ऐसे क्यों खड़ी हैं आप? पाँव में कुछ चुभ तो नहीं गया?
बिल्कुल ठीक पहचाना आपने, कांटा चुभ गया है, इतना दर्द हो रहा है कि चला भी नहीं जा रहा।
लाइए मैं निकाल दूं।
नहीं, मैं अपने डॉक्टर को बुलवाकर निकलवा लूंगी, आप क्यों तकलीफ करती हैं?
आप खामखा डर रही है, मैं इतनी आराम से निकाल दूंगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
नहीं!
लीजिए छाछ पी लीजिए।
हम तो आप ही का दिया हुआ खाते हैं, आप ही का दिया हुआ पीते हैं। आपके लायक अभाव तो हम कर नहीं सकते।
माँ, देख कर तो लाना चाहिए था, इसमें तो बाल है।
अच्छा, ये तो बड़ा अच्छा शगुन है, इससे रिश्ते मजबूत होते हैं।
माँ, शगुन वगुन की बात छोड़ो, पहले ही छाछ फेंको, दूसरा ले आओ।
नहीं नहीं, फेंकने की क्या जरूरत है, खामोखा वेस्ट हो जाएगा।
अच्छा ठहरिए, लीजिए।
लक्ष्मी, जल्दी से हल्दी कंकु तो ले आ।
हाँ हाँ।
नहीं नहीं, इसकी क्या जरूरत है।
ये सब मंगलकारी वस्तु है, स्त्री जाति को इसके लिए ना नहीं करनी चाहिए।
चूल्हे पे कुछ जल रहा है, बू आ रही है।
चूल्हे पे?
हाँ।
चूल्हे पे तो मैंने कुछ भी नहीं रखा।
नहीं नहीं, जरूर कुछ जल रहा है, बहुत जबरदस्त बू आ रही है, आप जाकर देखिए तो।
अच्छा ठीक है। तू पागल है क्या? उसके सामने दूसरा ग्लास छाछ लाने को कह दिया। घर में एक ही ग्लास तो छाछ पड़ी थी। छाछ खट्टी तो नहीं थी ना?
नहीं नहीं, बहुत अच्छी थी, मैंने सारी पी ली। देखिए माँ, ये लो,
लीजिए।
अच्छा ओके, बाय बाय।
सर से पांव तक चर्बी चढ़ गई है। इस साली को तो पागल पहलवान धोबी जैसा पति मिलना चाहिए। धोबी घाट ले जाकर पटक पटक कर चर्बी उतार दे।
क्या बकता है, कितनी प्यारी बच्ची है, बिल्कुल फूल जैसी। मैंने बुलाया तो अंदर चली आई, बिना कुछ कहे छाछ भी पी ली, और जानता है साथ में कुमकुम भी ले गई।
हाँ भैया, माँ ठीक कहती है।
क्या खाक ठीक कहती है?
अरे ये क्या
क्यों, तू कहती थी ना मेरे लाल के मुंह से दूध टपकता है, तो देख आज तेरे लाल के मुंह से छाछ टपक रही है।
छाछ?
जी हाँ, छाछ। तुम्हारी दी हुई छाछ उसने बड़े प्रेम से मेरे मुंह पे मार दिया। बड़ी प्यारी बच्ची है।
Hi folks. Hi Kanchan. Welcome.
अरे काहे का welcome यार कंचन, ये गांव हिंदुस्तान में ही है ना?
क्यों
नहीं, देख के शक होता है। उन्नति और तरक्की तो इसके करीब से भी नहीं गुजरी है। इससे ज्यादा तो हड़प्पा के जमाने के गांव एडवांस थे।
अब अंदर भी चलोगी या शिकायतें ही करती रहोगी? ताजी हवा है, खुली फिजा है, शहर की तरह ना तो कोई धुआं है और ना ही कोई मिलावट। बस थोड़ी देर आराम करो और फिर देखो थकन कैसे गायब हो जाती है, जैसे तूफानी हवा में से धुआं गायब होता है। चलो चलो अंदर चलो।
चलो चलो चलो।
What a beautiful sight! क्या मंजर है।
रियली, शहर में रहने वाले कभी सोच भी नहीं सकते कि गांव की खूबसूरती किसे कहते हैं, कुदरती हुस्न कैसा होता है। यहाँ एक भी लड़का नजर नहीं आता जिसके सामने मोहब्बत का ताना फेंका जा सके।
My God, वो रहा, चिलचिलाती धूप में तलवार की धार चमक रही है।
What a poor choice. तुम लोगों की पसंद भी कितनी घटिया है। ये तो हमारा नौकर है।
तो क्या हुआ? फराज कौन सा बादशाह का बेटा था? मजनू कौन से गवर्नर की औलाद थी?
अरे ये नौकर ही नहीं, बेवकूफ, अनपढ़, जाहिल, गवार भी है। ए, कम here.
अरे देखो रे देखो, हिंदुस्तानी जमीन पर इंग्लिस्तानी परियां उतार आई हैं।
ए, तुमने सुना नहीं क्या? बहरे हो? हमारे लिए पेड़ से कच्चे आम तोड़कर लाओ।
मैम साहब, मेरा उसूल है, मैं कच्चे आम और कच्ची कली नहीं तोड़ता। आप खुद को नहीं तोड़ लेती?
इडियट, हम क्या तुम्हारे सर पर चढ़ के तोड़ेंगे?
सर आंखों पर। आइए ना, आइए आइए आइए, हाँ आइए। हाँ वाह, हाँ
ये you idiot, ये क्या बदतमीजी है? मुझे नीचे उतारो।
मैम साहब, मैं कच्चे आम कच्ची कली के साथ साथ कच्ची लड़की भी नहीं तोड़ता।
You fool, idiot! Fool, idiot!
नारियां शहर की नारियां, ओए होए ये नारियां शहर की नारियां, इनकी सूरत देखो तुम देखो इनकी तैयारियां, आई कहां से इस गांव में शहर की ये बीमारियां। नारियां शहर की नारियां, ओए होए ये नारियां शहर की नारियां।
You fool, bloody fool, you are a monkey donkey. You are an idiot, bloody idiot. I will make you Frankie. छोकरे, गाँव के छोकरे,
हाय हाय नारियां शहर की नारियां। बेच दिए सब शर्म के गहने, इन बेशर्मों के क्या कहने। ये कैसी औरत है भैया, ये कैसी औरत है भैया, मर्दों की पतलून जो पहने, जाने किस किस को मारेंगी ये फैशन की मारियां। अरे नारियां शहर की नारियां, ओए हो ये नारियां शहर की नारियां।
ना घूंघट ना चुनरी, ना घूंघट ना चुनरी ना चोली, देसी माल विदेशी बोली, ओए ओए ओए, नीले पीले इनके कपड़े, खेल के आई है क्या होली, रंग बिरंगे रंगों की ये रंग भरी पिचकारियां, अरे नारियां शहर की नारियां, ओए हो ये नारियां शहर की नारियां, इनकी सूरत देखो तुम देखो इनकी तैयारियां, आई कहां से इस गांव में शहर की ये बीमारियां।
छोकरे गांव के छोकरे, छोकरे गांव के छोकरे, दुनिया आगे निकल गई ये कितने पीछे रह गए, हमने छू लिया अंबर ये पीपल के नीचे रह गए।
नारियां शहर की नारियां,
छोकरे गांव के छोकरे।
तूने मुझे कुतिया समझ रखा है? एक थप्पड़ मारूंगी सारी अकड़ निकल जाएगी।
मार के देख,
मारूंगी तो क्या कर लेगा?
हाथ तोड़ दूंगा, समझी?
अपने भैया से कहकर तेरी जबान ना खिंचवा ली तो मेरा नाम नहीं।
अरे बहुत देखे तेरे भैया जैसे।
अब तू देखना मैं तेरी क्या हालत बनाती हूँ।
क्या करेगी तू?
पुलिस में जाकर रिपोर्ट करवाऊंगी और जिस हाथ से तूने मेरा हाथ मरोड़ा है उसी हाथ में हथकड़ी डलवाकर गांव की गलियों में घसीटवाऊंगी और हंटर मरवा मरवा कर तेरी चमड़ी उधड़वा दूंगी।
अरे जा जा, चल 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 फुट जा रे। ए क्या रे?
साले भीख मंगे बदमाश, हमारी बहन को आ रही चारी कह के पुकारता है, जिंदा गाड़ दूंगा मैं तुझे।
रवि,
साले तेरी जात का
मेरे नौकर मेरे बच्चे पर हाथ उठाता है।
तेरे मुस्तंडेपन की कुछ हद भी है या नहीं?
देख लूंगा मैं तुझे साले।
अबे
चल भाग ले कुत्ते यहाँ से, तो फाड़ दूंगा मैं। चल देख लूंगा मैं तुझे। अरे छोड़ो, अरे भाग यहाँ से, अरे छोड़ो। दादा कुत्ता कहेगा आप छोड़िए मुझे।
मुझे मालूम था एक ना एक दिन ऐसा होगा, इसीलिए मैं वहां नौकरी करने से इनकार कर रहा था।
मैं तो इतना समझती हूँ, जो किसी के मोहताज होते हैं ना, उन्हें हमेशा नरमी से पेश आना चाहिए।
अरे नरमे का मतलब ये तो नहीं ना माँ कि दूसरा अपना सर ही कुचल दे फिर भी कुछ नहीं बोले। भैया ने जो भी किया ठीक ही किया।
अरे बेटी, वो लोग धनवान हैं, वो चाहे तो सही को गलत और गलत को सही कर सकते हैं, समझी?
माँ मैं मानती हूँ हमारे पास दौलत तो नहीं है, क्या अपनी इज्जत और अपना स्वाभिमान भी गंवा दे? अगर उन्हें भैया को नौकरी पर नहीं रखना था तो साफ साफ इनकार कर देते।
तुम लोग अभी झगड़ा बंद करो और जाओ अपना अपना काम करो, चलो। अमीर जादो, अब तक तुम लोग बचते फिरते थे, अब मिला है तुम्हें मुकाबले का दुश्मन।
आहा, लड़के की तस्वीर तो देखो माँ, क्या स्टाइल है, क्या रोब है। और इसका टाई बांधने का स्टाइल देखो कितना अप टू डेट है। जरा सोचो, हमारी बहन कंचन इसके बाजू में खड़ी होगी तो कितनी फिट लगेगी जोड़ी।
फिट तो सब ठीक है, लेकिन पहले ये पता करो इसका खानदान कौन सा है, माँ बाप कैसे हैं, हमारे समधी बनने के लायक हैं भी या नहीं।
अरे चिराग लेके ढूंढोगी ना माँ, तब भी ऐसा रिश्ता नहीं मिलेगा। हमारी बहन किस्मत वाली है कि उसे ऐसा दूल्हा मिल रहा है।
अरे अपनी बिटिया जैसी दुल्हन भी तो किसी किस्मत वाले को ही मिलेगी।
मेरे ख्याल से अगर ये रिश्ता हम छोड़ेंगे तो हिंदुस्तान में तो ऐसा लड़का नहीं मिलेगा कंचन के लिए।
तुम अपना ख्याल तो रहने दो, उससे शादी करके जिंदगी बितानी है इसलिए पहले इससे पूछ कर तो देखो।
हाँ बेटी, तुम्हारी शादी वही होगी जहां तुम चाहोगी। अगर तुम्हें कोई एतराज है तो हमें साफ साफ बता दो। हाँ, हम लोगों के दबाव में आकर तुम्हें हाँ कहने की जरूरत नहीं है।
अगर मुझे ये रिश्ता पसंद नहीं होता तो मैं भैया को पहले ही बता देती।
अच्छा, अरे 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 अरे, अगर बेटे तुम्हें शादी की तारीख पक्की करनी ही पड़े तो 10-12 दिन के बाद करना, बहुत सी तैयारियां करनी है हमें।
मैं सब जानता हूँ, मैं सब ठीक कर लूंगा।
शाबाश शाबाश। और अगर वो लोग पूछे कि घर के बड़े बुजुर्ग क्यों नहीं आए तो माकूल सा जवाब देकर मामले को संभाल लेना।
ठीक है कंचन, बैठो गाड़ी में।
हाँ ओके, हाँ चलो।
अच्छा डैडी, मैं चलती हूँ।
ये मनोज कैसे आड़े आ गया निकलते वक्त।
भैया, उस झोपड़े को तोड़वाकर जला दो और उसी जगह इस गाड़ी को खड़ी करने के लिए एक शेड बना दो, नहीं तो ये गाड़ी उस झोपड़े में घुसाकर उसे चकनाचूर कर दो।
ठोकर भैया, ठोकर भैया, ठोकर भैया।
ओ यार, कितनी बार कहा है ठोकर नहीं ठाकुर कहो, ठाकुर।
अरे लानत भेजो। ठाकुर अगर ठोकर मारे तो ठोकर का ठाकुर बोलना पड़ता है।
क्या बकवास कर रहे हो? और ये लंगड़ाते हुए कहाँ से भागे चले आ रहे हो?
जान बचा कर आ रहा हूँ। हरामखोर गाड़ी चलाता है कि तलवार चलाता है? एक लड़की साथ में क्या बैठी थी, शराफत के म्यान से सड़ी हुई तलवार की तरह बाहर आ गया।
अरे यार, किसकी बात कर रहे हो तुम?
तो अपने ड्राइवर को समझा तो वरना अच्छा नहीं होगा।
अरे यार, वो मेरा ड्राइवर नहीं, मेरा बेटा है।
लानत भेजो ऐसे बेटे पर। अगर मेरा ऐसा बेटा होता तो मैं उसकी, मैं उसका मुंह चूम लेता, नहीं फेंक देता।
क्या मतलब?
किसको फेंका?
तुम्हारे बेटे को।
मेरा बेटा? मेरा बेटा नहीं, उनका बेटा।
मैं नहीं, इनके बेटे को। अरे जाने दो, गल गया सड़ गया मर गया, वो टॉपिक छोड़ो, मैं बात दूसरी कर रहा था।
अरे क्या बकवास,
मैं क्यों अपने बेटे की सेहत की दुश्मन बने हो यार?
अरे बकवास मत करो यार।
तुम देखो पीछे 10 साल से गांव के पंचायत के सरपंच हो, पर गांव की हालत देखो, न सर है न पैर है न पंच है।
अरे क्या बकवास कर रहे हो?
यार मैं ये कह रहा था, गांव की सड़कों की हालत देखी कितनी उबड़ खाबड़ हो गई। तो ऐसी सड़कों पे अगर गाड़ी चलेगी तो गाड़ी तो बैलगाड़ी बन जाएगी 2 दिन के अंदर, उनका इंजन पिंजर अलग हो जाएगा। जब तक तुम गांव के सरपंच हो, दिखावे के लिए तो सड़क की मरम्मत कर डालो,
मगर तुम्हें गांव की सड़कों की चिंता क्यों खाई जा रही है?
क्योंकि मेरे बाप अगला चुनाव आ रहा है।
और फिर वही बात, मैं कितनी बार कह चुका हूँ छोटे ठाकुर कि मैं ये चुनाव नहीं लड़ना चाहता, नहीं लड़ना चाहता, नहीं लड़ना चाहता,
नहीं लड़ना चाहता।
नहीं लड़ना चाहता, नहीं लड़ना चाहता, नहीं लड़ना चाहता, नहीं।
अरे छोटे ठाकुर, तुम मेरी बात तो सुनो।
क्या सुनूं? ये सुनकर कि तुम चुनाव नहीं लड़ रहे हो, मेरे बदन में से झाग निकल रही है।
नाश्ते में साबुन खाया था क्या?
मेरा मतलब आग निकल रही है।
अरे यार, इस बरस मेरी बिटिया की शादी होने वाली है।
तो मेरी बेटी का क्या तलाक हो रहा है?
ओहो, तुम समझते नहीं हो, बहुत सारे काम होंगे जो मुझे ही देखने पड़ेंगे।
तुम्हें क्या काम देखना है? बाराती अपने घर से आएंगे, दूल्हा अपने घोड़े पे बैठ के आएगा, तुम क्या बैंड बजाने वाले हो? और तू बता, जिस कुर्सी पर पिछले 10 साल से ये बैठे हैं, उस कुर्सी पर दूसरा कोई भूतनी का बैठ सकता है?
भूतनी बैठ सकता है।
हाँ? बैठ सकता है, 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 बैठ सकता है।
अरे इतना क्यों मार रहे हो बेचारे को?
बस
एक बात करो छोटे ठाकुर, इस बार चुनाव तुम लड़ो, मैं तुम्हें जिताऊं।
क्यों? कुत्तों की लड़ाई में बिल्ली को कहां घुसा रहे हो?
क्या मतलब?
नहीं, मेरा मतलब है कि मैंने तो सारे इंतजाम कर दिए, उल्टे सीधे पोस्टर छपवा दिए, आपके नाम के गलत नारे छपवा दिए, और मैंने वो भी इंतजाम कर दिया, हंडिया मंगा ली, बाबू मंगा लिए, आग मंगा ली, सोफा चादर मंगा ली, चटाइयां मंगा ली। नहीं, अर्थी के लिए नहीं, मतलब पिंडाल बनवाने के लिए। और आप चाहते हैं मैं आपकी कुर्सी पर खड़ा हो जाऊं? आप खाली काम कीजिए, आप गाँव वालों को इकट्ठा कर लीजिए, उनके सामने बोल दीजिए कि आप चुनाव लड़ रहे हैं एक दस्तूर के तौर पर, और एक डिपॉजिट दे दीजिए 25 रुपए का। आपके पास नहीं, मैं दे दूंगा, मेरी दोस्ती कब काम आएगी, बाद में मैं भाभी से मांग लूंगा। भाभी क्या रे, तू ये ऐसा करके क्या खड़ा है? कवाली गा रहा है क्या? अगर कवाली गाएगा तो बहुत मारूंगा, नहीं गाएगा तो उससे ज्यादा मारूंगा, और अगर ये इलेक्शन में खड़े नहीं हुए तो जान से मार डालूंगा। भाभी, अंदर आओ।
अरे ठाकुर साहब, चुनाव में खड़े हो जाइए। आपके खड़े होने में मेरी जिंदगी है, मैं खामखा मरना नहीं चाहता। अगर आप नहीं खड़े हुए तो मेरी खटिया खड़ी हो जाएगी। खड़े हो जाइए ना। चुप।
आप लोग तो मुझे जानते ही हैं, इसलिए मैं अपने बारे में कुछ नहीं कहूंगा। हमेशा की तरह इस बार भी मैं पंचायत के चुनाव के लिए खड़ा हो रहा हूं। बाकी सब बातें छोटे ठाकुर चंडीदास जी आपको समझाएं।
अब आपके मन में यह सवाल उठता होगा कि पिछले 10 साल से ये प्रेसिडेंट की कुर्सी पर बैठे हैं तो उन्होंने क्या कमाल कर दिया, कौन सा तीर मार लिया? किसी ने कहा है कि बिन कहे जो करे सो बड़ा और कह कर जो करे सो छोटा, और ये तो बहुत बड़े हैं, इसीलिए आज तक इन्होंने कुछ भी नहीं किया और भगवान ने चाहा तो आइंदा भी कुछ नहीं करेंगे। मेरा मतलब है कि बहुत कुछ करने वाले हैं, और क्या करने वाले हैं वो अभी सोचा नहीं। जब इलेक्शन का टाइम आएगा तो सोच के बतलाएंगे, क्योंकि अभी से बतलाएंगे तो आप लोग समझेंगे हम लोग इलेक्शन के लालच में झूठ बोल रहे हैं, और हमको झूठ बोलने की क्या जरूरत है। झूठ तो वो बोलते हैं जिन्होंने कभी सच बोला, और हमने कभी सच नहीं बोला तो झूठ काहे बोलेंगे, है कि नहीं? इसी बात पर नारा लगाइए, ठाकुर साहब को, बड़े ठाकुर को, बड़े ठाकुर को। बस बच्चे लोग तो हाथ का ताली बजाओ। बस चलिए जी, हो गया फैसला, आप इलेक्शन जीत गए, मुबारक हो। किसी में हिम्मत नहीं आपके खिलाफ आवाज लगाने की, है किसी में हिम्मत?
मुझ में है।
कौन है, कोई परदेसी है क्या?
नहीं नहीं, स्वदेशी है।
अपने गांव का है, घर का बेटी लंका ढा रहा है। रवि, तुमको पता तुम क्या करने जा रहे हो?
हाँ, मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूं और मुझ में हिम्मत है इनका सामना करने की।
सामना करने के लिए सिर्फ हिम्मत का होना जरूरी नहीं है, इस गांव में इनका सामना करने का रिवाज ही नहीं है।
इसका मतलब हर बार यही चुनाव लड़ेंगे और यही जीतेंगे। अरे ये आम चुनाव है, जो जीतेगा इस कुर्सी पर वही बैठेगा।
अरे तुमको सीधे से खड़े रहना तो आता नहीं, कुर्सी पे क्या खाक बैठोगे? और बेटे, तुम क्या इनका सामना करके रहोगे?
बिल्कुल, यह आजाद देश है, यहां चुनाव में कोई भी किसी का भी मुकाबला कर सकता है।
जिस तरह गले में रुमाल बांधने से हर आदमी गुंडा नहीं हो जाता, उसी तरह 25 रुपए डिपॉजिट देकर हर आदमी इलेक्शन में खड़ा नहीं हो सकता। अब अगर तुमको खड़ा होना है तो हो जाओ, मगर तुमको तुम्हारा वोट भी नहीं मिलेगा। जब तुम वोट डालने जाओगे तो घबराहट के मारे अपना वोट इनके डब्बे में डाल के चले आओगे।
अरे खामोश छोटे, क्यों ऐसे आदमी के मुंह लग रहे हो जो अपनी बराबरी के नहीं? चलो।
बड़े ठाकुर, बड़े ठाकुर।
अरे कोई भी इंसान जिसकी बुद्धि भ्रष्ट ना हुई हो ऐसा बेहुदा और गलत कदम नहीं उठा सकता। देख रहे आप भी कुछ बिगड़ा नहीं, जा चुपचाप जाके चुनाव से अपना नाम वापस ले जा।
मगर क्यों?
ये देख, इसलिए इस प्रोनोट के लिए ये वो दस्तावेज है जो हमने मालिक से कर्जा लेते समय उनको अपना सब कुछ लिखकर दे दिया था। अरे आज मुझे मालिक ने बुलाकर कहा, गोविंद ये लो अपना दस्तावेज, ले जाओ, फाड़ डालो इसे, आज से तुम्हारा कर्जा माफ। अरे आज के जमाने में इतना रहम और दरिया दिली कहां मिलेगी।
ए,
अरे बच्चा, अब मामला समझ में आ रहा है कि बाप बेटे के खिलाफ मालिक की वकालत क्यों कर रहा है। क्योंकि उन्होंने बाप का कर्जा माफ कर दिया और उस कर्जे को रिश्वत का तीर बनाकर बाप के हाथों बेटे को घायल कर रहे हैं, ताकि मैं अपना नाम वापस लेने पे मजबूर हो जाऊं।
अब तू जो भी समझ, क्या बाप और मालिक दोनों से दुश्मनी मोल लेकर ये चुनाव लड़ना जरूरी है क्या? मेरी बात मान ले बेटा, तू चुपचाप अपना नाम वापस ले ले। इसी बहाने हमारा कर्जा भी चुक जाएगा और हम चैन की जिंदगी जी सकेंगे।
गुलामी करते करते इतने कुचले जा चुके हैं, इतने निवाले छीने जा चुके हैं कि सिर्फ आजादी की आवाज उठाने का ख्याल मन में आता है तो डर के मारे भूख की आग से घर जलता हुआ नजर आता है। अगर यही बुज़दिली दुनिया की हर कौम में होती तो दुनिया का कोई मुल्क जुल्म के कदम उखाड़कर आजादी का झंडा ना लहराता, ना हमारा देश आजाद होता। और आज आजादी के बाद भी हम ठाकुरों की गुलामी कर रहे हैं।
बिल्कुल सही कहा भैया। अगर उन लोगों को भैया का मुकाबला करना अपनी शान के खिलाफ लगता है तो उनसे कह दीजिए वो खुद अपना बड़कपन दिखाए और चुनाव से हट जाए। अरे ये क्यों नहीं सोचते, अगर भैया जीत जाए या सरपंच बन जाए तो कोई तो होगा जो पहली बार गरीबों की आवाज सुनेगा।
अरे गरीब अगर गरीब की आवाज सुनेगा तो भी क्या करेगा? एक भिखारी दूसरे भिखारी को सिर्फ हमदर्दी दे सकता है, भीख नहीं दे सकता। देख रवि, मैं आखिरी बार कह रहा हूं, जिद मत कर। मैं मानता हूं तू समझदार है और मैं गंवार हूं, लेकिन मैं वफादार हूं और तू जरूरत से ज्यादा मगरूर है। तो कोई ऐसा उपाय निकाल कि मेरी वफादारी और तेरी खुददारी दोनों का खून ना होने पाए। है कोई ऐसा उपाय?
एक उपाय है, एक उपाय है। आपकी वफादारी और मेरी खुददारी का खून ना हो, इसका एक ही उपाय है। आप अपने हाथों से मेरा खून कर दीजिए, ताकि दुनिया ये तो कह सकेगी कि बाप ने वफादारी के रंग को गहरा करने के लिए उसमें बेटे का खून भी शामिल कर दिया। लीजिए, मार दीजिए मुझे, छोड़ दो, इसकी आत्मा को शांति मिल जाएगी।
रवि, ये तो क्या, ये छोड़ो, छोड़ छोड़ मेरा भैया, छोड़ दे, छोड़ दे, छोड़ो रवि।
भाइयों और सज्जनों, जैसा कि आपको मालूम है कि ठाकुर साहब चुनाव के लिए खड़े हुए हैं और ये रवि उनके खिलाफ खड़ा है। तो ठाकुर साहब की एक शर्त है कि अगर रवि ये चुनाव हार गया तो हमेशा के लिए गांव छोड़कर चला जाएगा। बोलो रवि, तुमको ये मंजूर है?
मंजूर है, लेकिन ये हार गए तो?
तो ये नामुमकिन, असंभव। इनकी और हार की तो कभी मुलाकात हो ही नहीं सकती। लगता है तुमको चलते फिरते आंखें खोल के सपने देखने की आदत पड़ गई है शायद, है?
चलिए सपना ही सही, लेकिन मान लो अगर ये हार गए तो क्या ये भी गांव छोड़कर चले जाएंगे?
क्या तुम इन्हें गांव छोड़कर जाने के लिए कह रहे हो? क्या ये बेघर है, बेजड़ है, फकीर है, कोड़ी है, बेकारी है? नहीं, मतलब ये दौलत वाले हैं, इज्जत वाले हैं, रईस हैं, ये गांव छोड़कर कैसे जा सकते हैं?
तो फिर मैं कैसे चला जाऊं? मैं मजदूर हूं, मेरी मेहनत मेरी जायदाद है, मेरी ताकत मेरी दौलत है। मैं इस मिट्टी में जन्मा हूं, इस गांव की हवा में सांस ली है, यही के पानी से अपनी प्यास बुझाई है।
तो इन्होंने क्या यहाँ के पानी में डुबकी लगाई है?
सीधे बोलो ना, क्या चाहिए तुमको?
चुनौती और शर्त दोनों तरफ से बराबर होनी चाहिए। बताओ, अगर ये हार जाएंगे तो क्या करेंगे?
उस तरह फिरा के सर मुंडवा लेंगे बस।
मुझसे मेरा पूरा गांव छुड़वा रहे हो और इनके सिर्फ बाल जाएंगे जो पहले से ही सफेद हो चुके हैं।
खामोश बदतमीज।
अरे तुम्हारा गांव छूट रहा है तो क्या इनसे दुनिया छुड़वा ले? चलो 1000-2000 दिलवा देना उनसे।
थू है तुम्हारे 1000-2000 पे। मैं भीख नहीं मांग रहा हूं, शर्त लगा रहा हूं।
पैसा नहीं देंगे तो क्या ये अपनी बेटी देंगे तुमको?
बच्चा, ये हुई ना इंसाफ की बात छोटे ठाकुर। हाँ, अगर ठाकुर साहब को यह बात मंजूर है तो मुझे भी मंजूर है।
अच्छी बात है, मुझे तुम्हारी शर्त मंजूर है।
क्या बकवास कर रहे हो? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया? ये लुच्चा लफंगा दो कौड़ी का मजदूर अगर गांव छोड़ने के लिए तैयार है तो क्या मैं इसके लिए अपनी बेटी को दांव पर लगा दूं?
अरे आप चुप रहिए ना, अकल है ना शक्ल।
छोड़े।
मेरा मतलब है आप जरा चुप रहिए। बड़ी मुश्किल से जाकर ये साला हमारे शिकंजे में फंसा है, और ऐसा फंसा है कि दम निकल जाएगा मगर ये साला नहीं निकलने पाएगा।
इससे सिर्फ एक ही बात कहो, ये लिख कर दे कि अगर चुनाव में हार गया तो ये गांव छोड़कर चला जाएगा।
शौक से लिखवाइए।
लोबान, स्टैम्प पेपर लाओ।
मेहरबान।
लो मुखिया जी लिखो,
मैं
तो क्या मैं
लिखो वरना मुखियागिरी खतरे में आ जाएगी।
हाँ लिखता हूँ।
बस करो, कितना लिख रहे हो यार? बस हाँ। रवि, आखिरी बार ठीक से फिर सोच लो, उसके बाद पढ़ो, उसके बाद दस्तखत करो। लिखना पढ़ना जानता हो कि अंगूठा छापो?
हाँ, इतना तो जानता हूं कि आपकी किस्मत पलटकर अपने कलम से अपनी किस्मत लिख सकता हूं।
किस्मत तो तुम्हारी पुराने मटके की तरह फूट चुकी है बेटे, इसलिए तुमको हरी हरी सूझ रही है। लोबान, लोबान डाल, मुबारक हो, जीत गए। चलो भाई उठो, चलो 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 चलो।
ठहरो बुजुर्गों, भाइयों, एक मिनट, बात खत्म कहां हुई है?
हाँ? हाँ?
अभी तो आधी बाकी है।
क्या मतलब आधी कैसे बाकी है?
कागज पर लिखवाकर मेरे दस्तखत तो ले लिए, तो इनके दस्तखत कौन लेगा?
तो
मैं।
तुम्हारा मतलब है कि ये भी स्टैम्प पेपर पर लिख के दें कि अगर ये इलेक्शन में हार गए तो ये अपनी बेटी की शादी तुम्हारे साथ करवा देंगे?
कायदा तो यही कहता है, और आपने अभी अभी कहा कि हर बात कागज पर लिखी होनी चाहिए, जबान पर विश्वास नहीं।
ये तो बड़ी जिल्लत की बात है।
क्यों? जो बात मुंह से कही वो बात लिखकर देने में जिल्लत कैसी?
नहीं, मैं नहीं दे सकता।
मैं हूं ना, तुम घबराते क्यों?
अरे हाथ हटाओ जी, मुझे नहीं लड़ना ये चुनाव बनाओ।
मेरी सुनो बात,
चुप, छोड़ो मुझे।
अरे सुनिए तो सही,
अरे तुम सुनो तो,
क्या
कर देंगे।
चलो चलो। अरे क्या करते हैं आपको भी कभी कभी लगता है बेवकूफ की मिर्गी आ जाती है, चलते चलते पलटी मार देते हैं।
तो और क्या करूं?
अरे बात इतनी आगे बढ़ चुकी है, आप पीछे हट रहे हैं, नाम वापस ले रहे हैं, तो वो तो बैठे बैठे जीत जाएगा।
अरे
आहिस्ते आहिस्ते आहिस्ता बात कीजिए, वरना गांव वाले हमारे खिलाफ नारा लगाना शुरू कर देंगे। अभी मामला गर्म हो चुका है तो आप उसमें बर्फ का ठंडा पानी डाल रहे हैं। जरा सोचिए, आपका गुलाम, आपके पैरों को चंपी करने वाला, उसका बेटा आपको चैलेंज कर रहा है और आप उसका मुकाबला करने के बजाय दुम दबा के भाग रहे। अरे हो सकता है कल गांव वाले ये देखकर आपके मुंह पर थूकना शुरू कर दे। मैं भी थूक दूं, नहीं मैं बता रहा हूँ, मेरा क्या, मेरा तो तू खराब हो जाएगा।
छोड़े।
ऐसा जलील काम मत करो मेरे बाप, मैं तुम्हारे पांव पड़ता हूँ, ऐसा मत करो, लड़ो। हाँ जलील काम हो जाएगा, नहीं तो देखना है।
और एक नौकर की बेटी के साथ अपनी बेटी की शादी कर दूंगा क्या ऐसे लिख कर देना क्या सिलत का काम नहीं है?
अरे आप तो ऐसी बात करते जैसे वो नौकर की औलाद आपसे जीत गया, आप हार गए और आपको उसको बेटी देनी पड़ रही है। कभी न होने वाली बात को होने वाली बात समझकर आप खामखा डरते रहते। क्या आप इलेक्शन लड़ेंगे, आप ही जीतेंगे। विश्वास नहीं आता तो गांव वालों से पूछिए।
मेरे प्यारे साथियों, मैं इस चुनाव में तभी खड़ा होऊंगा अगर आप सब लोग ये वादा करें कि इस चुनाव में वोट देकर आप मुझे जिताएंगे। तो क्या आप सब लोग मुझे वोट देंगे?
नहीं। अड़ियल टट्टू रवि का बच्चा, हमारे मनपसंद ठाकुर साहब रवि का बच्चा।
जिंदाबाद, जीतेगा। ये जो नारे लगा रहे हैं ये तो लौंडे लफाड़िए हैं, इनको वोट देने का अधिकार नहीं है।
तो क्या हुआ, इनके माँ बाप को तो है ना।
ये लोग यतीम खाने से, इनके माँ बाप नहीं है।
बस अबे ओ लोबान, अब तो तसल्ली हो गई ना।
मुर्दाबाद।
लिखवाऊं कागज में? अरे लोबान कागज निकाल। चलो मुखिया जी लिखिए, निकालिए, लिखिए।
मुखिया जी निकल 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 निकल।
क्या लिखूं?
ये बताना पड़ेगा, अभी थोड़ी देर पहले लिखा था ना। ऐसा लिखो यार।
हाँ लिखता हूँ।
मैं इन्हें बड़े ठाकुर,
मैं ठाकुर
अगर मैं इलेक्शन में हार गया तो नहीं, ये तो कानून की जबान है, लिखने से कोई थोड़ी हार जाता है।
हार गया
आहिस्ता नहीं तो दस्तखत नहीं करेगा। तो मैं अपनी बेटी
तो मैं अपनी इकलौती कंचन का हाथ रवि के हाथ में देकर
कंचन का हाथ रवि के हाथ में देकर उसको अपना दामाद बना लूंगा।
उसको अपना दामाद बना लूंगा।
करो दोस्तों। अब वही होगा जो भगवान को मंजूर होगा। ये तुम रखो और ये आप रखिए।
खा नहीं रहे, कुछ परेशान हैं?
हाँ? पद्मा, मैं ये चुनाव जीत जाऊंगा ना?
लो, पिछले 10 वर्षों में तो ये डर कभी पैदा हुआ नहीं, आज क्यों हो रहा है?
अरे भाई, पहले कुछ और बात थी, मैं अकेला खड़ा होता था, चुनाव जीत जाता था, मेरा कोई विरोधी नहीं था। आज मामला बदल गया है। ये कंचन का वापस लौट रही है?
खत में तो लिखा है कि शहर घूमकर 1-2 दिन में वापस आ जाएगी, पर ये अचानक कंचन का कैसे ख्याल आ गया?
नहीं, कुछ नहीं, ऐसे ही। इस कमबख्त चंडीदास ने मुझे बैठे बिठाए एक बखेड़े में फंसा दिया है।
तो ये कौन सी नई बात है, वो तो कलयुग का नारद है।
मुझे भी एक ऐसी चक्कर में फंसा दिया है उसने। अगर मैं ये चुनाव हार गया तो कंचन की शादी रवि के साथ कर दूंगा। ये कागज पंचों के सामने मुझसे लिखवाकर वही कागज रवि के हाथ में थमा दिया है।
हे भगवान, आपने ये लिख कर दे दिया।
लड्डू लेते जाइए भाइयों, लड्डू लेते जाइए, ठाकुर साहब के लड्डू लेते जाइए।
ले भाई ले भाई, ले लड्डू लो।
एक आदमी एक ही लड्डू लो, दो दो कहाँ ले रहे हो?
हाँ आगे आगे आगे, लाइन में लाइन।
हाँ, लड्डू लेते जाओ और ठाकुर साहब के लिए नारे लगाते जाओ।
<laughs> ठाकुर साहब की सगाई। अरे चुनाव प्रचार भाई।
अरे मुंह में ठाकुर साहब का लड्डू डाल लिया है, लड्डू में से ठाकुर साहब के लिए आवाज तो निकालो। ठाकुर साहब, अरे बबम बबम नहीं, जिंदाबाद ठाकुर साहब।
अबे मुंह में ठाकुर का लड्डू है, लड्डू में से ठाकुर के लिए आवाज नहीं निकलता है। वो ठाकुर साहब
जिंदाबाद।
मैं तुम लोगों को तुम्हारा हक दिलवा कर रहूंगा, तुम्हारी गंभीर समस्याओं को दिल्ली लेकर जाऊंगा।
ये खड़े खड़े पार्लियामेंट में जाएंगे इसी जीप में।
और अफ्रीका में हो रहे जुल्मों को हम कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते। यह अत्याचार सिर्फ उन पर ही नहीं बल्कि तमाम इंसानी बरादरी पर हो रहा है। मैं अपने भाषण के बारूद से यूएनओ को उड़ा कर रख दूंगा और अफ्रीका को आजादी दिलवा कर रहूंगा। हाँ।
अबे लोबान, तू क्यों ताली बजा रहा है? तेरा बाप अफ्रीका का था?
नहीं।
तेरी माँ अफ्रीका की थी?
नहीं।
तेरे मालूम अफ्रीका किधर है?
हाँ, एक बार मैंने नक्शे में देखा था, आजमगढ़ के बाजू में है।
अच्छा, अच्छा वो बता दिया, मुझे नहीं मालूम था।
इसके लिए पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है।
मैं खाली लिखा हूँ, पढ़ा नहीं हूँ।
कोई बात नहीं, अगले जन्म में पढ़ लेना जी।
अगर कोई पूछे तो कहना मैंने तुझको बताया था। हाँ।
और मुझे इस बात का पूरा विश्वास है कि आप लोग अपना कीमती वोट मुझे ही देंगे।
और शरीर ढाकने के लिए आपने कपड़ों के बारे में कुछ नहीं कहा।
कहना क्या है, हम जो कहते हैं वो करते नहीं, जो करते हैं वो कहते नहीं है। ये देखो, ये लो, छोड़ दो, छोड़ छोड़, ये लो।
लगता है आपके भाषण का लोगों पे काफी अच्छा असर पड़ा है।
क्या मतलब?
मतलब कपड़े ये।
दिमाग खराब हो गया?
अरे कल वोट लेना तो आज कपड़े देने पड़ेंगे। दे दो
ठाकुर साहब, ठाकुर साहब, अरे ठाकुर साहब देंगे भाई देंगे, कपड़े सबको देंगे।
कपड़ा दो, कपड़ा दो। हाँ, इसे कहते हैं भूखी जनता का नंगा लीडर। तुम सच्चाई का स्तंभ हो, कुर्बानी का कुतुब मीनार हो। ठाकुर साहब, मेरी तमन्ना है कि काश दुनिया के तमाम अखबारों में आज तुम्हारी ऐसी हालत में तस्वीर छप सकती तो कल दुनिया को पता चलता कि जनता को कल नंगा करने वाला लीडर आज खुद नंगा खड़ा हुआ है। मैं तो कहता हूं आप ऐसी रहा कीजिए, आप ऐसे अच्छे लगते हैं, कपड़ों में ज्यादा नंगे देखते हैं, नंगे में ज्यादा शरीफ लगते हैं।
चुप चुप।
ठाकुर साहब, ठाकुर साहब।
देवी माँ, तू सारे संसार की माँ है। आज तेरे गरीब बेटे की इज्जत का सवाल है। वो हार गया तो तेरे सामने सर झुकाने वाले सारे गरीब बेटों की हार होगी माँ। गरीबों के दुख के लिए तड़पने वाले तेरे बेटे को इज्जत से जिता दे माँ। माँ, ये छोटी सी भेंट है, इसे स्वीकार कर लो। ये मेरे मन्नत की निशानी है। पुजारी जी, ये साड़ी लीजिए, माता पे चढ़ा दीजिए।
गंगापुर के वासियों, वोटों की गिनती जिस प्रकार से चल रही है, उसमें अब तक ठाकुर अटल को 400,
ये वोटों की गिनती खत्म क्यों नहीं हो रही है? उन्हीं वोटों को बार बार गिन रहे क्या ये लोग?
उनके विरोधी रवि कुमार को
ऐसा ही कुछ लग रहा है।
तुमने मुझे फंसा दिया चंडी।
अरे फिक्र मत करो, आप हारेंगे।
1650।
नहीं नहीं, जीतेंगे, मुंह से निकल गया।
इस तरह रवि कुमार ठाकुर अटल सिंह से 1195 वोटों से आगे हैं। वोटों की गिनती जारी है, प्रतीक्षा कीजिए।
ठाकुर साहब, ये रवि का बच्चा तो हाथ में मंगलसूत्र लेके घूम रहा है।
क्या? किस लिए?
सुना नहीं आपने? वोटों की गिनती में हम आपसे आगे हैं, मतलब आपसे लीड कर रहे हैं।
तुम लीड कर रहे हो तो ठाकुर साहब क्या लीड कर रहे हैं?
जी।
अरे वो हम लोगों की बेईमानी के वोटों का बक्सा किधर गया? ए तू जिंदा के मर गया? सुन लोबान, यहाँ खड़ा रहे और जैसे इलेक्शन का नतीजा निकले मुझे खबर कर देना। हाँ? और ठाकुर साहब का ख्याल रखना, खुद भी मत डरना, इनको भी डरने मत देना।
चंडीदास,
मैं अभी आया।
आ जाइए आ जाइए। कैसे टेढ़े मेढ़े चल रहे नहीं?
अब ग्राम पंचायत के चुनाव का परिणाम घोषित किया जा रहा है। रवि कुमार अपने विरोधी ठाकुर अटल सिंह को 1000 मतों से पछाड़कर यह चुनाव जीत गए।
बेटी, तू क्यों आ गई?
जी?
मेरा मतलब है तू कब आई?
बस मैं अभी अभी आई हूँ।
वो तेरा भाई कहाँ?
हम लोग कार से पहले आ गए थे। दूल्हे के माँ बाप ट्रेन से आ रहे हैं, भैया कार लेकर स्टेशन गए हैं।
अच्छा, तू चल चल जीप में बैठ जा।
अरे हम तो अभी अभी आए और आप जाने को कह रहे हैं, आखिर बात क्या है डैडी?
मैंने कहा ना बाद में बताऊंगा। चल तुम अपना सामान उठा। अरे भाई, जीप उठाकर सामान में रखो। ओहो, क्या मुसीबत है, ये कमबख्त चंडीदास, उसका सत्यानाश हो। अरे भाई, सामान उठाकर जल्दी से जीप में रखो।
रवि भैया जिंदाबाद, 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 रवि भैया जिंदाबाद। रंजन भाभी जिंदाबाद, रंजन भाभी जिंदाबाद, रवि भैया जिंदाबाद, रंजन भाभी।
मोड़ो गाड़ी को वापस मोड़ो ड्राइवर।
अब ये नदी गाड़ी कैसे मोड़ूं?
अरे तुम कैसा ड्राइवर है, जल्दी से गाड़ी मोड़ो।
ये क्या हंगामा है डैडी?
है? कुछ नहीं, कुछ नहीं बेटी, ये गांव के नीचे लफंगे हैं ना, दारू पी के हंगामा कर रहे हैं।
ठाकुर साहब अपने इकरारनामे को ठोकर मारकर और रवि की जीत की खबर सुनकर अपनी बेटी को लेकर गांव से भाग जाने की कोशिश कर रहे थे। शर्म आनी चाहिए आपको।
कौन भाग रहा था? मैं भाग थोड़ा ही रहा था।
तो क्या बेटी को साथ लेकर दामाद का स्वागत करने जा रहे थे?
पहले ये सिगरेट चलाना बंद करो और सीधे मुंह बात करो। तू अंदर जा, तू अंदर जा बेटी।
डैडी मगर
चलो गोविंद, तुम मेरे साथ आओ, चलो।
आइए आइए समधी जी, आइए, तशरीफ लाइए।
अब तो आप खामखा भीख मंगे से ठाकुर घराने के समधी बन गए। भीख मंगो, तुम सब लोगों ने मिलकर मेरे खिलाफ चाल चली है। जिंदगी भर तूने मेरे पैर दबाए और आज मौका मिलते ही तुमने मेरा गला दबा दिया। मेरी इज्जत, मेरे घर को बर्बाद कर डाला तुम लोगों ने। नमक हरामो, मैंने तुम लोगों को अनाज खिला खिला कर जिंदा रखा और आज मेरे ही घर की दीवारों को हिला रहे हो तुम लोग। मेरी ही इज्जत की बुनियाद को बारूद से उड़ा रहे हो।
मालिक, इसमें कसूर मेरा ही है मालिक। उस दिन जब रवि मेरे हाथ में छुरा देखकर मुझे कह रहा था कि अगर आप नहीं चाहते कि मैं इस चुनाव में खड़ा रहूं तो अपने हाथों से मेरा खून कर दीजिए, मेरा सर धड़ से अलग कर दीजिए। उस वक्त अगर मैंने यही किया होता तो आज ये दिन देखना नसीब नहीं होता मालिक।
देखो गोविंद, अब भी कुछ नहीं बिगड़ा। तुम्हें जितना रुपया पैसा चाहिए मैं देने के लिए तैयार हूं। तुम कहो तो अपनी जायदाद का आधा हिस्सा तुम्हारे बेटे के नाम कर देता हूं।
नहीं
तुम सिर्फ अपने बेटे से इतना कहो कि वो मुझसे न कहे कि अपनी बेटी की शादी उससे करवाऊं। तुम्हारे सामने तो मैं अपना सर झुका सकता हूँ गोविंद, लेकिन जिस लड़के के साथ मेरी बेटी की शादी होने वाली है उनके सामने मेरा सर मत झुकने दो।
नहीं मालिक, ऐसा मत कहिए।
मेरी मान मर्यादा इज्जत आबरू अब सब कुछ तुम्हारे हाथों में है गोविंद। मैंने इन्हीं हाथों से सारी जिंदगी तुम्हें रोटी कपड़ा अनाज रुपया पैसा इज्जत सब कुछ दिया है। अब यही हाथ फैलाए मैं तुमसे भीख मांग रहा हूं। अगर मेरी बेटी को मालूम हो गया कि मैंने इतनी जबरदस्त गलती की है और अपनी जिद के जुए में उसे दांव पर लगा बैठा हूं तो वो मेरे मुंह पर थूकेगी। जाओ गोविंद जाओ, अपने बेटे को जाकर समझाओ और ये पागलों की तरह चिल्लाती हुई भीड़ को यहां से हटाओ। बाकी हम सब बैठकर अपना हिसाब किताब कर लेंगे। सोच क्या रहे? देखो गोविंद, इतने दिनों तक तुमने अपने हाथों से मेरे पैरों को दबाया है। अगर कहो तो आज मैं अपना सर तुम्हारे पैरों में रखने के लिए तैयार हूं।
अरे नहीं नहीं मालिक, ऐसी बातें कहकर मुझे पापी मत बनाइए मालिक। मैं कोशिश करता हूं। सिर्फ इतना कहना है रवि कि तू यहां से चुपचाप चला जा और इन सब से कह दे कि यहां से चले जाए।
अरे ऐसे कैसे जाए, जब तक के रवि ठाकुर साहब की लड़की के गले में मंगलसूत्र नहीं पहना था यहाँ से कोई नहीं जाएगा।
ठाकुर साहब की लड़की के गले में जबरदस्ती मंगलसूत्र अगर तुम्हें पहनाना है रवि तो पहले मेरे टुकड़े कर दो। उन टुकड़ों से गुजर के ही तुम उस लड़की तक पहुंच सकते हो।
पिताजी,
अरे कैसा बेशरम बेटा है रे तू, इतना सब सुन के भी यहां बैठा है। मतलब तेरी नजरों में गांव वालों की बात का मान ज्यादा है, बाप की जिंदगी का कोई मान नहीं है। आज तक मैं सीना ठोक कर लोगों से कहता था कि यह मेरा बेटा है, इसकी रगों में मेरा खून है, मैं इसका बाप हूं। मगर नहीं, आज तो लगता है मैं नहीं, ये सब गांव वाले तेरे बाप हैं।
अगर ये शब्द किसी और ने कहे होते तो उसका सर कट के जमीन पे पड़ा होता। आपने गांव वालों के सामने मेरी मां को गाली दी है। इन गद्दारों की वफादारी में आपने मेरी मां के पवित्र आंचल पर कीचड़ उछाला है। इसके बावजूद मैं खामोश हूं। यही इस बात का सबूत है कि मैं आपका बेटा हूं। इससे पहले कि मैं इस रिश्ते को भुला दूं, उसकी हदों को पार कर दूं, आप यहां से चले जाइए, चले जाइए यहां से।
मैं ये कभी सोच भी नहीं सकता था कि सारा गांव जो मेरे लिए जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे लगा रहा है, एकदम उसकी तरफ हो जाएगा। मेरे साथ प्रेम हुआ है बेटी, मेरे साथ विश्वासघात हुआ है। मुझे माफ कर दे बेटी, मुझे माफ कर दे।
कितनी गंदी और गिरी हुई हरकत की है आपने। इस हरकत के लिए आपको अपनी बेटी के सामने हाथ जोड़कर माफी मांगते हुए शर्म नहीं आती? और अब फायदा भी क्या है? माफी मांगनी ही है तो जाकर उनसे मांगिए जो बाहर खड़े नारे लगा रहे हैं।
कंचन, एक बाप अपने किए हुए पर शर्मिंदा है। वो तुम्हारे सामने हाथ जोड़कर सर झुकाए माफी मांग रहे हैं। अगर तुम उन्हें माफ नहीं कर सकती तो मत करो, पर कम से कम उनका अपमान तो मत करो। तुम क्या चाहती हो कि वो बाहर निकलकर उन लोगों के पैरों पर सर रखकर उनसे माफी मांगे?
जुआ इन्होंने खेला है, गलती इन्होंने की है, तो फिर माफी भी इन्हें ही मांगनी पड़ेगी।
ये सब क्या हो रहा है? तुम लोग शोर क्यों मचा रहे हो? क्यों शोर मचा रहे हो तुम लोग?
अरे जाके अपने परम पूज्य पिताजी से पूछिए कि हम लोग क्यों शोर मचा रहे हैं।
क्यों? फिर तो कोई मजदूरी मजदूरी का झगड़ा है क्या?
जी नहीं, यहाँ तो शादी ब्याह का झगड़ा है।
ठीक है ठीक है, जो भी है आप लोग बाद में आना। ये लोग यहाँ पर रिश्ते की बातचीत करने के लिए आए हैं।
हम भी रिश्ते की बातचीत करने के लिए आए हैं हुजूर।
क्या मतलब?
मतलब ये कि इसे पढ़ लीजिए।
अंदर आइए ना, आइए आइए।
फिर हम लोगों का क्या होगा?
लाओ कागज लाओ।
मैं अभी आता हूँ। क्या ये सब सच है? वाह, बड़ी बेशर्मी से सर हिला रहे हैं आप। ये दस्तखत आपने अपने होश में किए या किसी के दबाव में आके किए या किसी के जोर में आके किए?
ऐसी कोई बात नहीं, कुछ हालात ही ऐसे।
हालात कुछ भी हो, ये इसकी जिंदगी और मौत का सवाल है। दस्तखत करने से पहले आप लोगों से कह सकते थे कि हमारी सलाह के बिना आप दस्तखत नहीं करेंगे, लेकिन आपने ऐसा नहीं कहा। आज जब लड़के के माँ बाप को मैं घर में शादी की बात करने के लिए लेकर आया हूं, आपने खड़ा खड़ा करके रख दिया है।
तबेले में खड़ी हुई गाय को आप जितना भी मार पीट लो, अपनी गर्दन नहीं झुकाती किसी तरह से बंधवाने के लिए। आपने सोच कैसे लिया कि हमारी बहन एक ऐसे आदमी से मंगलसूत्र बंधवा लेगी जिसे एक वक्त की रोटी खाने के भी लाले पड़े हों? क्या आप धर्मराज के रिश्तेदार हैं जिसने महाभारत के जमाने में एक औरत को दांव पे लगा दिया था, लेकिन वो औरत उसकी धर्म पत्नी थी, उस पर उसका अधिकार था। तुम्हें क्या अधिकार था कि किसी और की होने वाली धर्म पत्नी जो तुम्हारी बेटी है, जिसे हम पराया धन कहते हैं, उसे दांव पे लगाने का? बहन जाओ, चूल्हे से जलता हुआ लकड़ी का टुकड़ा लेकर आओ। जिन हाथों ने वो दस्तखत किए हैं मैं उन्हें जलाकर राख कर दूंगा।
बंद करो ये बकवास। क्या कहा तुमने और किसके लिए कहा? इनसे कुछ भी कहने सुनने का हक अगर किसी को है तो वो सिर्फ मुझे है, और मैं खामोश हूँ। बाहर सारा गांव इनका दुश्मन बनकर चौखट पर खड़ा है, उधर लड़के वालों को तुमने बुला रखा है। क्या गुस्से से तुम्हारा दिमाग इतना खराब हो गया है कि तुम सबके सामने अपने पिता का अपमान कर रहे हो, उन्हें गाली दे रहे हो? हाँ, इनसे गलती हुई, मैं मानती हूँ, पर इस गलती को संभालना तुम्हारा भी फर्ज है। जाओ, उन लोगों को समझाकर रवाना करो, जाओ।
बाजा बंद, मैं आ गया हूं, कहो क्या कहना है?
आपके पिताजी ने कुछ बताया नहीं?
हाँ बता फिर।
तो फिर बुलाइए दुल्हन को। बाजा, हार, मंगलसूत्र सब कुछ तैयार है, सिर्फ दुल्हन का इंतजार है।
और अगर हम इस शादी के लिए तैयार ना हुए तो?
तो हम आपको जबरदस्ती राजी करवा लेंगे।
क्यों रे? इस गांव में हमारी खुशी, हमारी शान और शौकत तुझसे देखी नहीं गई, इसलिए मेरे डैड को धोखा देकर गलत बात लिखवाकर ब्लैकमेल कर रहा है। बोल, इस सौदे की तुझे क्या कीमत चाहिए? वो कीमत ले और दफा यहां से।
तुम्हारे पैसे मेरे पैरों की धूल के बराबर है। पैसे देकर तुम मुझे खरीद नहीं सकते। हाँ, अगर चाहो तो बेटी देकर दामाद बना सकते हो। क्यों भाइयों?
लगता है तुम लोग यहां पर दंगा फसाद करने के इरादे से आए हो। ठीक है, खड़े रहो, अभी पुलिस बुलाकर तुम सबको गिरफ्तार करवाता हूं।
अरे खाम का क्यों पुलिस पुलिस चिल्ला रहे हो? हाँ, पुलिस क्या सिर्फ तुम लोगों के लिए है? हाँ, अगर चाहो तो बुलवा लो। पुलिस के पहरे और हिफाजत में अगर ये शादी होगी तो और मजा आएगा। क्यों भाई?
जबान बंद कर।
ये जो दो जबड़ों के बीच 6 इंच लंबी जबान है ना, वो सिर्फ हिले तो ठीक है, हाथ पैर हिलाने की कोशिश करोगे तो देख लो मेरे पीछे कितने हाथ है। ऐसी धुलाई होगी कि कोई बाकी गोटी बन जाएगा। हाँ,
हाथ तो बहुत है, लेकिन अगर मेरी पिस्तौल निकली सबके हाथों को सांप सूंघ जाएगा। एक एक को भून के रख दूंगा मैं।
अरे छोड़ो साले मियां, ये भटियारों की तरह भुनने और तलने की बात मत किया करो। मर्द जब सर पे कफन बांधकर सीने में फौलादी जज्बा लेकर घर से निकलता है ना, तो बंदूक से निकली हुई गोली घबरा कर किसी और तरफ चली जाती है।
अच्छी बात है, तुम्हारे सीने में कितना दम है, पुलिस को आने दो, चीर के देख लूंगा मैं।
अरे चल चल, चीर फाड़ के औलाद चल।
तू चल मेरे साथ, चल। ये सब तेरी वजह से हुआ है।
कुत्ते, इस घर की बर्बादी का कारण तू है, तू।
मारो मालिक, और मारो, जी भर के मारो। ऐसा बेटा पैदा करके मैंने जो पाप किया है उसके बदले में आपने मेरी जान ली तो भी कम है। मारो मालिक, और मारो।
साले जबान चलाता है, जबान चलाता है तू हमारे साथ, गद्दार, जबान चलाता है, जबान चलाता है, कुत्ते।
बस कर जालिम, इस गरीब बेकसूर पर क्यों हाथ उठा रहा है? इस पर क्यों अपना गुस्सा उतार रहा है?
और क्या करूं, इन्होंने तो हमें कहीं का नहीं छोड़ा। आप यहाँ पर सर झुकाकर खामोश खड़े हैं और बाहर लोग हमारा सर काटकर ठोकरों में डालने के लिए बेचैन खड़े हैं। मुंह छुपाने का भी रास्ता नहीं छोड़ा आपने। उस सुअर के हाथ में हाथ देने से बेहतर है कि आप मेरी बहन को किसी कुएं में धकेल देते, 4 दिन का रोना रोकर चुप हो जाते। आप खामोश क्यों हैं? कोई उपाय सोचिए, नहीं तो वो कुत्ते घर के अंदर घुस जाएंगे। बोलिए।
अरे मेरे सामने सिर्फ एक ही रास्ता है, मैं आत्महत्या कर लूं।
मालिक, क्या हुआ मालिक?
कंचन, देख इनकी क्या हालत हो रही है। बेटी, फैसला तेरे हाथ में है, तू ही फैसला कर सकती है।
क्या फैसला? शादी? नहीं, मैं ये शादी हरगिज नहीं करूंगी। और डैडी ने ही तो कहा था कि वो मेरी शादी वही करेंगे जहां मैं चाहूंगी, और आज मेरी मर्जी के खिलाफ। नहीं माँ।
बेटी, तेरे सामने दो ही रास्ते हैं, या तो तेरे गले में मंगलसूत्र बंधेगा या मेरे गले से मंगलसूत्र उतर जाएगा। माँ, जो तू चाहे फैसला कर सकती है।
खबरदार, हम इज्जतदार लोग हैं, गैरतमंद इंसान हैं। जहर पी के जान दे देंगे लेकिन अपनी बेटी को दांव पे नहीं लगाएंगे। थू, लानत है तुम पर। अगर तुम्हारा वाकई ठाकुर खानदान से कोई संबंध है और तुम्हारे खून में एक भी खतरा इज्जत का बाकी है तो सारा खानदान जहर पी के जान दे दे। चलो जी, निकलो इन बेगैरत इंसानों के घर से।
सर झुकाकर चलना सीखो। तुम अमीर लोग तो सिर्फ गरीबों को झुकाना जानते हो, खुद झुकना नहीं जानते। लेकिन ये ऊपर वाले का उसूल है, जो ऊंचा उड़ता है वो नीचे गिरता है। सर चलो। अरे माँ, वहां क्यों खड़ी है? इधर आ। आज तेरा बेटा तेरे लिए बहू लेकर आया है, दोनों को आशीर्वाद नहीं देगी?
जुग जुग जियो, सदा सुखी रहो बेटा।
कंचन, जानती हो ये कौन है? ये वो औरत है जिसने तुम्हारे पति को जन्म दिया। मेरे लिए इनका दर्जा इस घर में भगवान के समान है। अगर ये मेरे लिए भगवान है तो तुम्हारे लिए भी भगवान है। जाओ, भगवान के चरण छूकर आशीर्वाद लो।
नहीं नहीं, इसकी कोई जरूरत
तू चुप रह मां। क्या इरादा है?
बेटी। सुखी।
मुबारक हो, मुबारक हो, जिंदगी में पहली बार सर और शरीर झुका है।
लीजिए मालिक।
आज कुछ मीठा नहीं बनाया?
मालिक, मीठा तो आप उस दिन खाते हैं जब किसी से बदला लेना होता है।
फिक्र मत करो चंडी मामा, मुंह मैं मीठा कराऊंगा।
रवि, तुम?
हाँ, मैं आपके लिए मिठाई लाया हूं, मां ने खास कर भिजवाई है। मां का कहना है यह शादी सिर्फ आपके कारण हुई है, वरना नामुमकिन थी।
भगवान इस गांव की हर मां को तुम्हारी मां की तरह समझदार बना दे, जो खुशी के किसी भी मौके पर अपने भाइयों का मुंह मीठा करना नहीं भूलती है।
मेरी मां समझदार नहीं है, भोली है, इसलिए तुम्हें पहचान ना सकी, लेकिन मैं तुम्हें अच्छी तरह से जानता हूं, इसलिए मैं तुम्हारे लिए खास तोहफा अपनी तरफ से लाया हूं।
अपनी तरफ से क्या है इसमें?
खोलकर देख लो,
ये तो खंजर है, मुझे क्यों दे रहे हो?
ताकि मेरी पीठ पर घोंपने के लिए तुम्हें खंजर तलाश करना ना पड़े। वैसे तो लोगों की पीठ पर वार करना तुम्हारी पुरानी आदत है। तुमने तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि मुझे जलील करके इस गांव से निकाल दिया जाए, लेकिन तुम अपने शैतानी इरादों में कामयाब ना हो सके। तुम्हारी शिकस्त हुई। मेरी अच्छाई और मेरी ईमानदारी ने तुम्हारे नापाक इरादों को कुचल कर रख दिया और मैं जीत गया।
तुम्हारी बकवास खत्म हो गई, अभी कहना कुछ बाकी है?
कहने के लिए तो इस दिल में इतना लावा भरा है कि सुनते सुनते तुम्हारे कानों के पर्दे जलकर खाक हो जाएंगे।
नहीं, बल्कि अगर मैं सच्चाई बयान करूंगा तो तुम्हारे हाथों से होश के तोते उड़ जाएंगे। रवि बाबू, अगर तुम समझते हो कि इलेक्शन तुमने अपनी काबिलियत के बल पर जीता है तो तुम बेवकूफ आदमी हो और तुम्हारी कमअक्ली पे मुझे रोना आ रहा है।
क्या मतलब?
मतलब यह है जनाब रवि साहब कि आप इलेक्शन जीते नहीं बल्कि जिताए गए हैं।
जिताया गया हूं?
जी हाँ, अगर आप अपनी याददाश्त पे जोर डालेंगे तो आपको याद आएगा कि वो मैं था जिसने तुम्हें ठाकुर के खिलाफ इलेक्शन लड़ने पे उकसाया। वो मैं था जिसने उस जिद्दी ठाकुर से एक बेहुदा और निकम्मे दस्तावेज पर दस्तखत करवाए। वो मैं था जिसने सारे गांव को इलेक्शन से पहले ठाकुर का तरफदार कर दिया ताकि वो दस्तावेज पर दस्तखत करने से मुकर ना जाए। और फिर वो मैं था जिसने एक रात में सारे गांव को ठाकुर के खिलाफ कर दिया और तुम इलेक्शन जीत गए।
तुमने किया?
हाँ, मैंने किया।
मगर क्यों?
इस क्यों का जवाब बहुत दर्द में डूबा हुआ है।
गीता, क्या है, मंदिर से आने में कितना वक्त लगा दिया?
नहीं भैया, मैं मंदिर नहीं गई थी।
मंदिर नहीं गई थी तो फिर कहाँ गई थी?
भैया आप नाराज मत होना, मैं छोटे ठाकुर सूर्य प्रकाश सिंह से मिलने गई थी।
सूर्य प्रकाश से?
हाँ भैया, हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं।
क्यों?
उन्होंने आपको बड़े ठाकुर के पास पैगाम लेकर जाने को कहा है।
ये कैसे मुमकिन है? माना कि हम लोग भी ठाकुर हैं, मगर हम लोग गरीब हैं, हम लोग बेहद अमीर हैं हमारे पास।
भैया, पहल मैंने नहीं की थी, पहल उन्हीं की तरफ से हुई थी। वो मुझे बहुत प्यार करते हैं, कहते हैं दुनिया इधर की उधर हो जाए, मैं शादी तुम्ही से करूंगा गीता।
ठीक है, अगर ऐसा है तो उससे कहो कि अपने बड़े भाई से शादी की बात करे फिर।
भैया, वो बड़े ठाकुर से बहुत डरते हैं, इसलिए ये काम आप ही को करना होगा।
ये क्या बात है, शादी का वादा भी करता है और बड़े भाई से भी डरता है? अजीब बात है ये तो।
भगवान के लिए जाओ भैया, जितनी जल्दी हो सके हमारी शादी करवा दो। वैसे भी बहुत देर हो चुकी है, अगर और ज्यादा देर हो गई तो मुझसे जिया नहीं जाएगा भैया। ऐसी जिंदगी से तो मर जाना ही बेहतर है भैया।
हे भगवान, हे भगवान, बहन एक बार मुझे, तू चिंता मत कर, मैं जाऊंगा।
चंडीदास, इतना नीच रिश्ता लेकर हम सूर्यवंशी ठाकुरों की हवेली के अंदर आने की हिम्मत कैसे की तुमने?
ये हिम्मत मुझे ठाकुर साहब उन दोनों बच्चों के प्यार ने दिलाई। वो दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते हैं।
सूर्य प्रकाश,
जी भैया।
ये भिखारी क्या बकवास कर रहा है? ये कहना चाहता है कि तुम इसकी बहन से प्यार करते हो, क्या ये सच है?
हाँ भैया, मैं गीता से बहुत प्यार करता हूँ, उससे शादी करना चाहता हूँ।
खामोश! जो लड़की इस घर की नौकरानी बनने के काबिल नहीं, तुम उस नीच लड़की को सूर्यवंशी ठाकुर खानदान की बहू बनाना चाहते हो? जो लोग हमारी चौखट के बाहर खड़े होकर भीख मांगने के काबिल नहीं, तुम उन्हें हमारे रिश्तेदार बनाकर हवेली के अंदर लाना चाहते हो? बकवास बंद करो और जाओ अपने कमरे में जाओ, मैं कहता हूं। और तुम यहां खड़े क्या कर रहे हो? तुम भी जा सकते हो।
ठाकुर साहब, मेरी मासूम बहन के गर्भ में आपके भाई का बच्चा है,
ये बहुत पुरानी चालें हैं चंडीदास कि पहले ठाकुर खानदान के बीज को पेट में उगा लो, फिर धमका कर अपनी बेटी अपनी बहन को उस खानदान की बहू बना दो। गरीबों की बेटियां ठाकुरों के बच्चों की मां बन सकती हैं, मगर उनकी बीवियां नहीं बन सकती।
ऐसा जुल्म मत कीजिए। मेरी एक ही बहन है, उसके लिए मैं आपसे दया की भीख मांगता हूँ। भगवान ने आपको भी एक बेटी दी है, अपने बेटी की खुशियों के सदके में मेरी बहन की झोली में भीख डाल दीजिए।
गीता, गीता मेरी बहन गीता, ये तूने क्या कर दिया?
बस मामा बस।
तुम अपनी बहन को प्यार करते हो ना?
हाँ।
इसी तरह हर भाई अपनी बहन को जान से ज्यादा प्यार करता है बेटे। उस दिन से मैंने कसम खाई कि मैं उस ठाकुर से बदला लूंगा। मैंने प्रतिज्ञा ली कि मैं उसका सारा गुरूर, सारा घमंड निचोड़ कर रख दूंगा, उसके अहंकार के चीथड़े उड़ा दूंगा, क्योंकि मैं जानता था कि ठाकुर की भी एक बेटी है, एक दिन वो भी जवान होगी और उस बेटी की जवानी की तलवार से मैं उस मगरूर ठाकुर के घमंड को काट कर उसके कदमों में डाल दूंगा। मैं ठाकुर के करीब पहुंचने लगा उसका विश्वास जीतने के लिए, ताकि एक दिन दीमक बनकर मैं उसे खोखला कर दूं। राज लगातार 10 साल के इंतजार के बाद मैं अपने मकसद में कामयाब हुआ हूं। तो मगरूर ठाकुर जो गरीबों से नफरत करता था, आज उसकी अपनी बेटी एक गरीब की बीवी बनकर महलों से झोपड़े में पहुंच गई है। बेटा, महलों से झोपड़े में पहुंच गई है।
तुम महान हो मामा, सचमुच महान हो।
हाँ बेटा, महान तो तुम हो। मैंने तो सिर्फ अपनी बहन का बदला लिया है, मगर तुम तो गांव की हर बहन का बदला ले रहे हो, गरीबों का बदला ले रहे हो। गरीबी गरीब की बहन होती है और तुम गरीबी की इज्जत का बदला ले रहे हो बेटे, गरीबी की इज्जत का बदला ले रहे हो।
भाभी
मत कहो मुझे भाभी।
अरे भड़कती क्यों है? भाभी को भाभी नहीं कहेगी तो क्या चाची कहेगी?
चलो कुछ खाना खा लो।
नहीं चाहिए मुझे खाना।
देखो दोपहर को भी आपने भीड़ भाड़ की वजह से कुछ भी नहीं खाया। अभी तो कोई नहीं है, सब चले गए, कुछ खा लो।
अरे अभी नहीं खाएगी। पति के झूठे बर्तन में खाना पत्नी का धर्म होता है। वो मेरे झूठे बर्तनों का इंतजार कर रही है। जा तू और माँ खा ले जा।
भाभी भूखी रहे और हम खा लें, ये कभी हो सकता है? भूख और फाके सहने की आदत तो हमें है, भाभी को तो नहीं।
इसे तो बदहज़मी सहन करने की आदत पड़ गई है। मत खाने दे।
जब आंतें कुलबुलाएंगी और पेट में चूहे दौड़ेंगे ना, अपने आप पता चल जाएगा कि भूख क्या चीज होती है।
मुझे पता चले या ना चले, इसकी किसी को फिक्र करने की जरूरत नहीं है। मैंने कह दिया कि मैं खाना नहीं खाऊंगी, मतलब नहीं खाऊंगी।
आपका इस घर पर पहला हक है, आप नहीं खाएंगी तो हम भी नहीं खाएंगे।
ये आप क्या लगा रखा है? तेरी बहू है, तू बोल तू, ये आप क्या होता है?
तू चुपचाप खाना खा।
हाँ, मैं तो खाना खा रहा हूँ। ओह, क्या खाना है, अमृत है अमृत। अदम जमा, तेरे हाथ में तो जादू है। बड़ा बदकिस्मत है वो जिसने तेरे हाथों का खाना खाने से इनकार कर दिया। वाह, डकार भी क्या शानदार आई है। ऐसा लग रहा है कि पेट में शेर कवाली गा रहा है। कहते हैं सुहाग रात औरत की जिंदगी की सबसे कीमती रात होती है। उसके चेहरे पे पड़ा हुआ घूंघट उसके हया की निशानी है, जिसे उसका पति उठाता है और जिंदगी की नई सूरत दिखाता है। लेकिन तुम तो आधी हिंदुस्तानी हो, आधी इंग्लिस्तानी हो। गुरूर तुम्हारा जेवर है और जिद तुम्हारी हया। मैं तुम्हें भले ही पसंद ना हूं, लेकिन तुम मुझे बहुत पसंद हो, और खासकर तुम्हारी जिद। जानती हो क्यों? क्योंकि मैं खुद भी बहुत जिद्दी हूं। कंचन, अमीरी गरीबी का मेल है हमारा ये मिलाप। अमीर गरीब समझ बूझकर प्यार से एक हो जाएं, इसी का नाम है सोशलिज्म। मैं भी कितना बेवकूफ हूं, तुम चुप हो और मैं बोले जा रहा हूं। तुम भी बोल सकती हो, लेकिन तुम बोलना नहीं चाहती। ऐसे मौके पर लड़कियों का शर्मा जाना लाज़मी है। शायद तुम भी शर्मा रही होगी यही सोचकर कि किस गवार जाहिल से पाला पड़ गया। खैर छोड़ो इन बातों को, आओ।
मत छुओ मुझे। अगर तुम सचमुच एक गैरतमंद इंसान हो तो बिना मेरी रजामंदी के मुझे छुओगे नहीं। ये मंगलसूत्र मुझ पर लाद दिया गया है, जबरदस्ती लाद दिया गया है। लेकिन एक बात याद रखना, इस जन्म में मेरा दिल तुम्हें पति स्वीकार नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा।
ठीक, मैंने तुम्हारे गले में मंगलसूत्र पहनाया, इस लिहाज से आज की रात जबरदस्ती करके भी मुझे पति का अधिकार पाने का हक है, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। जब तक तुम अपने दिल से मुझे पति स्वीकार नहीं करोगी तब तक मैं तुम्हें नहीं छूऊंगा। अपनी मां के charanon ki saugandh.
चांद गगन से फूल चमन से रह नहीं सकता दूर, यही है रीत यही दस्तूर, यही है रीत यही दस्तूर। दीप से ज्योति सीप से मोती मिलने पर मजबूर, यही है रीत यही दस्तूर, यही है रीत यही दस्तूर। जैसे कच्चे कांच के दर्पण, ऐसे हैं ये प्यार के बंधन। जैसे कच्चे कांच के दर्पण, ऐसे हैं ये प्यार के बंधन। तोड़ सके ना छोड़ सके ना बड़े बड़े मगरूर, यही है रीत यही दस्तूर, यही है रीत यही दस्तूर। जीवन साथी साथ न छोड़े, जीवन साथी साथ न छोड़े, एक दूजे का हाथ न छोड़े, एक दूजे का हाथ न छोड़े। भूल हुई तो चोट लगी तो होगा दर्द जरूर, यही है रीत यही दस्तूर, यही है रीत यही दस्तूर। चांद गगन से फूल चमन से रह नहीं सकता दूर, यही है रीत यही दस्तूर। दीप से ज्योति सीप से मोती मिलने पर मजबूर, यही है रीत यही दस्तूर, यही है रीत, यही दस्तूर।
बत्तर बत्तर बिच्चा, हिचकी लग गई तो अपने हाथ से सर थपथपा लो। मैं तुम्हारा पसंदीदा पति नहीं हूं और छूना मना है। ये लो, लो। माँ, लक्ष्मी, चाची, काकी, रामू की माँ, जल्दी आओ, बिना टिकट का तमाशा देखो कैसे पेट की आंख में घमंड का फौलाद पिघलकर मोम बन जाता है। अरे किसने ठीक कहा है, पेट खाली तो ईमान खाली।
क्या हुआ? क्या हुआ रवि? क्या तू ठीक तो है?
अरे मैं ठीक हूँ माँ, यहाँ ढाका पड़ गया। भूखी बिल्ली बावर्ची खाने का खाना खा गई।
क्या?
सुबह उठकर हम लोगों को बासी खाने का एक निवाला तक नहीं मिलेगा, हंडिया चाट गई। और तुम लोग इसके लिए फाके कर रहे थे कि ये नहीं खाएगी तो हम लोग नहीं खाएंगे। अरे मुझे तो लगता है रात को चुरा कर सब खाना खा जाती है। देखो देखो कैसे चोर की तरह देख रही है।
चुप, अपनी पत्नी का इस तरह मजाक उड़ाते हो?
अरे मजाक का माँ, मैं तो खुशी के मारे चीख उठाऊं, अपनी घरवाली ने खाना खा लिया। बड़ी चोर है मेरी पत्नी।
बस बस बहुत हो गया, चल चल अंदर।
रोइए मत भाभी, भैया का स्वभाव ही ऐसा है, हर बात में हंसी मजाक और दिल लगी। ये आपका अपना घर है। आप कहती लक्ष्मी चलो मेरे लिए खाना बना दो, तो मैं रातों रात उठकर आपके लिए खाना बना देती। बोलिए अभी बना दो गरम गरम खाना।
नहीं, इस वक्त मेरे तन बदन में ऐसी आग जल रही है कि बेशरम बनकर खाया हुआ बासी खाना भी दोबारा उबलकर मेरे पेट में पक जाए। मुझे इतनी मेहरबानी दिखाई, बस इतना ही काफी है।
बेटी 100 साल जियो बेटी, जुग जुग जियो। अभी भी हम तेरी बात कर रहे थे। 100 साल उम्र है मेरी बेटी की। हाँ
नहीं डैडी नहीं, ऐसी बद्दुआ मत दीजिए। 100 साल तक मैं ये दुख नहीं झेल सकती, उस नर्क में नहीं रह सकती। मेरी खुशियां, मेरे अरमान, मेरा सुख सब कुछ जलकर राख हो गया है। ये कैसा अन्याय किया है आपने मेरे साथ? कौन से जन्म का आपने मुझसे बदला लिया है? बोलिए।
बस बेटी बस, रो मत बेटी, रो मत।
तेरे साथ कोई नहीं आया? तू अकेली आई है क्या?
हाँ माँ, मैं अकेली आई हूँ।
घर में बताकर आई है या नहीं?
अरे तुमने तो बिल्कुल वकील की तरह जरा करना शुरू कर दिया। बेटी को देखकर खुशी नहीं हुई, बस बोलती जा रही हो, अकेली आई हो, पूछ कर आई हो या नहीं आई हो, बेटी से ज्यादा तुम्हें इसकी फिक्र है। अरे बाप से मिलने आई है, किसी से पूछने की क्या जरूरत है?
डैडी, आपसे मिलने के लिए दिल बहुत बेचैन हो रहा था, इसलिए चली आई। अब मैं वहां नहीं रह सकती।
ठीक है बेटी, अब तुम्हें वहां जाने की कोई जरूरत नहीं, आज से तुम यहीं रहोगी।
नहीं डैडी, अब हम इस गांव में ही नहीं रहेंगे, यहाँ से बहुत दूर चले जाएंगे।
कंचन, शरीफ खानदान की बेटियां जान दे देती हैं, लेकिन भूल कभी ऐसी बात जबान पर नहीं लाती। इतनी शिक्षा, इतनी तालीम के बाद तूने यही सीखा?
देखो पद्मा, इस वक्त मैं किसी फजूल बहस में नहीं पड़ना चाहता। अरे तुम्हारी बेटी है, दुखी है, इसे दिलासा देने की बजाय उल्टा नसीहत के कड़वे घूंट पिलाने शुरू कर दिए तुमने।
आपका ये मीठा प्यार किसी दिन इसके लिए जहर बन जाएगा और मेरी ये कड़वी नसीहत किसी दिन इसके लिए अमृत साबित होगी।
ओहो, चल बेटी चल, ये सटिया गई है, इससे बहस करना बिल्कुल फजूल है। चल चल बेटी चल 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 चल।
क्या?
ए, इधर क्यों आए बे?
चुप है। कंचन, कंचन।
ए, उसे क्यों पुकार रहा बे?
अच्छा बे, तो सुन बे, तू मेरा साला और मैं तेरा जीजा हूं बे, और मैं अपनी घरवाली को ले जाने आया हूं बे।
वो तेरे साथ नहीं जाएगी बे। तेरे को जो कानूनी कार्रवाई करनी हो कर ले। सरपंच बनने की थो जमाने आए क्या? जा बुला ले अपनी पंचायत को और नाक रगड़ कर विनती कर कि हमने तेरी पत्नी को अपने घर में कैद करके रखा है और हम उसे तेरे घर नहीं भेजेंगे। लेकिन बेटे, इसका जवाब है हमारे पास। जिस तरह तुम्हारी बहन उसके पति को पसंद नहीं करती और तुमने उसे घर में बिठा कर रखा है, उसी तरह हमारी बहन तेरे को पसंद नहीं करती, इसलिए हमने उसे घर में बिठा कर रखा है।
अबे वो अकल के कमजोर और नाम शक्ति सिंह, अगर आज मेरा जीजा मुझसे कहे कि वो अपनी पत्नी को घर ले जाना चाहता है बे, तो मैं उसे खुशी से बाजे गाजे के साथ आज ही रवाना कर दूंगा बे। तुझ बुज़दिल की तरह अपने घर में छुपा कर नहीं रखा है, समझा बे? तो तुम बाप के घर आकर ऊपर पहुंच गई हो, लेकिन ज्यादा मत उड़ो, नहीं तो ऐसे गिरोगी कि इज्जत के साथ साथ हाथ पैर भी टूट जाएंगे और बेइज्जती की अपाहिज वाली जिंदगी गुजारती रोती रह जाओगी। और मैं नहीं चाहता कि मेरी पत्नी की यह हालत हो, इसलिए आज मैं तुम्हें कह कर जा रहा हूं, कल तक शराफत से घर चली आना, नहीं तो मैं तुम्हें सरे बाजार घसीटता हुआ ले जाऊंगा। याद रखना कल तक, समझ गई ना?
देखो चंडी मामा।
अरे मुझ पे भौंकने की क्या जरूरत है, मैं तो सिर्फ तुम्हारे जख्मों पे जूता रगड़ने आया हूँ। नहीं मतलब दवा लगाने आया हूँ।
क्या?
मैं शराफत से अपने रास्ते पर जा रहा था तो तुम्हारा दामाद मुझको मिला, कहने लगा मैं दूसरी शादी कर रहा हूँ।
अरे दूसरी क्या, वो 50वीं शादी करे, हमें क्या लेना देना।
अच्छा 50वीं कर ले बेटी, अगर वो 50वीं शादी करेगा ना तो तुमको कोई 50 साल की बीवी नहीं मिलेगी। हाँ, जिस आदमी की ब्याहता बहन अपने घर में बैठी रहती है, लोग उसके दरवाजे पर थूकते तक नहीं। बेटी देना तो दूर की बात है, कोई अपनी बेटी नहीं देगा तुमको।
बकवास बंद करो चंडी मामा, मेरी शादी हो ना हो तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है।
यार ठाकुर, तुम्हारा बेटा तो तुमसे भी ज्यादा बेवकूफ है। नहीं नहीं, तुम तो समझदार हो, कम से कम मेरी बात तो मानो। कंचन को उसके घर भेज क्यों नहीं देते?
मैं पूछता हूँ चंडीदास, तुम क्यों हमेशा रवि की तरफदारी करते रहते हो? ये तो बताओ कि तुम हमारी तरफ हो या उसकी तरफ हो?
मैं चारों तरफ हूँ।
मैं उसकी गिद्दड़ भपकियों में आकर अपनी बेटी को वहां भेजने वाला नहीं हूं।
कब तक नहीं भेजोगे?
सारी जिंदगी जब तक मैं जिंदा हूं।
मतलब 2 दिन और नहीं भेजोगे?
क्या मतलब?
नहीं मतलब 4 दिन की जिंदगी है, 2 दिन तुम्हारे सड़ गए, 2 दिन रखड़ के, बाकी तो कुछ बचा नहीं।
चुप चुप चल जा यहाँ से, आउट।
ऐसी बात नहीं है यार।
बेवकूफ कहीं का।
मैं समझा इन्होंने कुत्ता पाला, कुत्ते ने इनको पाला हुआ है।
कंचन, उन्होंने तो फैसला कर लिया है, तुम भी फैसला करके बताओ तुम्हें क्या करना है।
मैंने फैसला कर लिया है माँ।
ससुराल जाने का?
नहीं, यहीं रहने का।
अगर तुम वहां नहीं जाओगी तो तुम्हारी जिंदगी का क्या अंजाम होगा, जरा सोच के देखो।
बहुत सोच विचार करने के बाद ही मैं इस फैसले पर पहुंची हूँ। मुझे उसकी जरूरत नहीं है।
तुम्हें ना हो, लेकिन हमें तो है, क्योंकि हम लड़की वाले हैं। कंचन, लड़की की शादी सिर्फ एक बार होती और तुम्हारी शादी हो चुकी है। उसने तुम्हारे गले में मंगलसूत्र पहनाकर तुम्हें स्पर्श कर लिया है।
तो क्या हुआ? महज आधी गज की डोरी की खातिर मैं अपने सारे अधिकार गंवाने के लिए तैयार नहीं हूँ। मैंने अपने जज्बातों का गला तो घोट ही दिया है, लेकिन अब अपने अरमान, अपनी आजादी और अपने आदर्श, इन सब की कुर्बानी देकर एक गुलाम की तरह किसी और आदमी की खातिर जीना मुझे मंजूर नहीं है माँ।
जीना तो तुम्हें होगा,
मगर मेरे लिए ये मंगलसूत्र एक फांसी का फंदा है।
फांसी का। अब तुम्हारे चाल चलन पर मुझे शक होने लगा है।
माँ,
कहीं किसी और के साथ तो तुम्हारे नाजायज संबंध नहीं, जिसकी वजह से तुम रवि के साथ जिंदगी नहीं बिताना चाहती?
नहीं माँ,
नहीं तो फिर क्यों उससे नफरत करती हो? क्या वो अंधा है, लूला है, लंगड़ा है? हाँ, गरीब जरूर है और थोड़ा जिद्दी है, लेकिन क्या तुम नहीं हो? बेटी, मैं जानती हूँ तुम्हारा मन पसंद नहीं, लेकिन अगर तुम चाहो तो अपनी पसंद और नापसंद के बीच समझौता कर सकती हो। तुम्हें उसे भगवान समझने की जरूरत नहीं है, लेकिन इंसान तो समझ सकती हो। अगर फिर भी तुम्हें यहीं रहना है तो खींच के निकालो अपने गले से ये मंगलसूत्र और जाकर दे आओ उसे। क्या हुआ? अभी तो चिल्ला चिल्ला कर बहस कर रही थी, अब क्यों चुप हो गई? मतलब ऐसा करने की तुम्हें हिम्मत नहीं है ना? तुम्हें क्या, इस धरती पर जन्म लेने वाली कोई भी स्त्री ऐसा नहीं कर सकती। तुम कह रही थी ना कि ये तुम्हारे गले में फांसी का फंदा है, लेकिन फिर भी हमारे देश की स्त्रियों के मन में न जाने क्यों इसके लिए भक्ति और आदर की भावना है। इसलिए एक बार और सोच लो, फिर फैसला करो।
एक रस्सी मेरे गले में बांधकर मेरा जीना हराम कर दिया, अब दूसरी रस्सी से मेरा मरना नाकाम करना चाहते हो? हाँ? इसलिए कि अगर मैं अचानक मर गई तो मुझे तड़पा तड़पा कर मारने की खुशी तुम्हें नसीब नहीं होगी।
और तुमने ये रास्ता क्यों अपनाया मैं अच्छी तरह जानता हूं, क्योंकि तुम मेरा मुकाबला ना कर सकी और हार गई, इसीलिए तुमने तालाब में छलांग मारने का फैसला कर लिया ताकि तुम्हारे खून का इल्जाम मेरे सर पर आए।
बको मत, मुझे इस फैसले पर मजबूर करने वाले तुम हो। तुम तो मुझे पहले ही मार चुके थे। तुम्हारी जिंदगी का तो एक ही मकसद है कि अपने से ऊंचे लोगों को तुम अपनी तरह नीचा बनाओ। मेरा दोष क्या है? यही कि मैंने एक ऐसे माहौल में जन्म लिया जिनके असूल तुम्हारे असूलों से अलग हैं। इसलिए एक स्त्री के लिए एक पुरुष के दिल में जो हमदर्दी की भावना होनी चाहिए उसे परे रखकर तुमने मेरे साथ हैवानों का सलूक किया है। तुम सचमुच एक इंसान नहीं, हैवान हो।
रो, जी भर कर रो, ताकि तुम्हारे सर पर जो जुनून सवार है वो उतर जाएगा। तुम्हारा इल्जाम यही है ना कि मैंने तुम्हारी खुशियों का खून कर दिया है। मैं जब तक जिंदा हूं तुम्हें चैन नहीं मिलेगा। ठीक है, जिसने तुम्हारी खुशियों को मिटाया है तुम अपने हाथों से उसे मिटा दो, ताकि तुम्हारी खोई हुई खुशियां फिर से लौट आए। लो, मैं तैयार हूं, निकाल लो अपना गुस्सा मुझ पर, धकेल दो मुझे इस तालाब में। यहां आते वक्त तुम्हारे मन में जो खुशी नहीं थी, जाते समय तुम्हारे मन में जरूर होगी। दे दो धक्का मुझे। झिझक क्यों रही हो? अगर मेरी मौत तुम्हारी जिंदगी संवार सकती है तो मैं खुशी खुशी मरने के लिए तैयार हूं। पास आओ और धक्का दे दो। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, मैं सौगंध खा के कह रहा हूं, अगर तुम्हें हिम्मत है तो मेरे 3 गिनने तक मुझे धक्का मार के तालाब में गिरा दो। 1, 2, 3। तुम में हिम्मत नहीं है, बुज़दिल हो तुम, इसीलिए तुम मरने के लिए चली आई। गरीबों को तुमने एकदम नीच समझा है, इसीलिए तुम्हें मेरे साथ जीना पसंद नहीं। तुम्हें मेरे साथ जीने के लिए मजबूर करने वाला ये काला धागा ही है ना। एक बार, सिर्फ एक बार तुम मुझे छूने की इजाजत दो, मैं खुद उस धागे को तुम्हारे गले से निकालकर फेंक देता हूं। उसके बाद तुम आजाद हो, जहां चाहे जा सकती हो, जो चाहे कर सकती हो, लेकिन जब तक मैं हूं तुम मर नहीं सकती। और सुनो, आज के बाद तुम मुझसे पूछे बगैर अपने मैके नहीं जाओगी।
चलो घर चलो।
शादी और मैं तुमसे कभी नहीं।
मगर क्यों, तुझे क्या एतराज है?
देखो मेरे प्यार के तोते, तुमने अभी तक रंभा को सिर्फ सूंघा है, उसे पहचाना नहीं। तुम समझते थे कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, है ना? वो तुम्हारी गलत फहमी थी। मैंने तुमसे कभी प्यार नहीं किया। मैंने तुम्हें कभी उस नजर से देखा ही नहीं। मैंने तो जानू तुम्हें सिर्फ फांसा था, वो भी इसलिए कि तुम्हारे कंधे पर सवार होकर रवि को ठोकर मारूंगी, उससे अपना बदला लूंगी।
रवि? ये हमारी कहानी में रवि कहां से टपक पड़ा है?
<laughs> कहानी तो रवि से ही शुरू होती है प्यारे, बीच में तो तुम आ गए हो। मैं मरती थी उस पर, उसके सामने अपना दिल रख दिया, खुद को उसके हवाले कर दिया, मगर उसने मुझे ठुकरा दिया, जलील करके धुतकार दिया। मेरे मन में बदले की आग उठी। मैं किसी भी हालत में उससे बदला लेना चाहती थी। मेरी नजर तुम पर पड़ी, तुम्हारे जरिए मैं उसकी बहन का घर उजाड़ सकती थी, और यही सोचकर मैंने तुम्हें फांसना शुरू कर दिया, क्योंकि वो अपनी बहन को बहुत चाहता है। उसका घर बचाने के लिए वो मेरे पास जरूर आता।
अबे कमीनी!
ए, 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 मैं कोई तेरी बीवी नहीं जो मार खा के चुप हो जाऊंगी। एक उंगली लगाएगा तो चिल्ला चिल्ला के सारे गांव को जमा कर लूंगी, समझा?
अबे चल निकल जा, बाहर निकल।
अब तेरे घर में बचा ही क्या है? तेरे जैसे तो हजार नौकर रख सकती हूँ मैं, जरूरत हो तो आ जाना।
अबे चल निकल जा। मैंने आपसे कब कहा कि मैं दूसरी शादी करने वाला हूँ?
तो मैंने तुमसे कब कहा कि तुमने मुझसे कहा कि तुम दूसरी शादी करने वाले हो?
क्या मतलब?
मतलब ये कि इन्होंने बंडल मार दिया।
लेकिन क्यों?
अरे भाई, तुम्हारी बीवी अपने बाप के घर जाके बैठी हुई है, तुम्हारी बेइज्जती होगी कि नहीं? गांव वाले कैसी कैसी बातें करते हैं। इसलिए मैंने कहा भाग दी। इसको कहते हैं कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना।
अरे ठीक से बोलो।
इसको कहते हैं बुखार चढ़ाकर बुखार उतारने वाला नुस्खा।
अरे कैसा नुस्खा?
ये वो नुस्खा है जो हकीम लुकमान के पास भी नहीं था। देखो, अगर किसी औरत को यह पता चले कि उसका मियां दूसरी औरत से शादी करने वाला है तो उसके मन की कढ़ाई में उबाल आ जाएगा। और अगर किसी मर्द को यह पता चले कि उसकी बीवी किसी और मर्द का हाथ थामने वाली है तो उसकी मर्दानगी खतरे में आ जाएगी। तो ऐसा बारूद बन जाएगा जो आग से तो आग से, पानी से भी आग पकड़ लेगा। इसको कहते हैं एक दिया सलाई से दो धमाका। कैसा लगा मेरा नुस्खा?
नीम हकीम खतरे जान जैसा बोलता है।
<laughs> बोलो बेटा, अभी बोल लो। जिस दिन धमाका होगा पूरा गांव धमाके से हिल जाएगा, तब तुमको मेरे नुस्खे की कदर होगी। चलो भाई।
अरे बहुत अच्छे।
क्या बात है, आज काम करने वाली औरतें कम लग रही हैं। ए तुलसी, तेरी बहन काम पर नहीं आई?
घर में छोटे बच्चे को बहुत बुखार चढ़ा है, इसलिए नहीं आ पाई।
हाँ, फिर तो मुश्किल हो जाएगी। आज शाम तक सारे पौधे लग जाने चाहिए और दो मजदूर कम पड़ते हैं।
सर, आज अपनी घरवाली को लगाता हूं। सुनो, आज एक दो मजदूर औरतें काम पर नहीं आई, चलो तुम शुरू हो जाओ।
अरे रवि भैया, रोपाई का काम ये क्या जाने।
नहीं जानती तो क्या, बाकी औरतें क्या मां के पेट से सीख कर आई हैं? आंखें देखेंगी हाथ काम करेंगे। आ जाओ मैदान में आ जाओ। अरे घूर के क्या देख रही हो? कीचड़ में कदम रखते हुए पांव झिझक रहे हैं क्या? उस दिन तो बहुत रोब झाड़ रही थी, ये हमारी जमीन है, मैं ये करूंगी वो करूंगी, तो आओ करो। अरे चलो जल्दी जल्दी। भगवान से प्रार्थना करो फसल अच्छी होनी चाहिए और सबको देख देख कर लगाओ। ओ, क्या मिनिस्टर की तरह पेड़ लगा रही हो? देखो कैसे लगा रही है, वैसे लगाओ।
ए छोकरी, मेरी चप्पल कीचड़ में खराब होगी, जरा साफ कर दे से।
लोबान, तुम मेरे बाप से रोज 100-100 थप्पड़ खाते हो, वो भी कस कस कर। तुम ये नौकरी छोड़कर दूसरी क्यों नहीं कर लेते? अब पता चला तुम पर असर ही नहीं होता।
अबे जा, तू क्या खाक समझा?
समझ गया।
बिल्कुल नहीं समझा। असल कहानी का ढक्कन तो मैंने तेरे सामने खोला ही नहीं।
हाँ,
हाँ, लेकिन अगर तू वादा करे कि ये राज तू अपने बाप पर भी जाहिर नहीं करेगा तो मैं तुझको बता सकता हूँ।
मुझ पर विश्वास रखो लोबान, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा।
सच्चाई ये है कि जब से शैतान ने मेरे गाल का चुंबन लिया था, तब से मेरे गाल में इतनी खुजली उठने लगी कि उसको मिटाने के लिए कस के जूता मारना पड़ता था। <laughs> अब तुम ही सोचो, अगर दिन में 100 बार मेरे गाल पर मुझे कस के जूते मारने पड़े तो मेरा क्या हाल होता है। नंबर 1, हर हफ्ते नया जूता बदलना पड़ता। नंबर 2, कंधा जड़ से उखड़ जाता। नंबर 3, कस के जूते मारने के लिए मेरा पूरा वक्त गुजर जाता, तो मैं खाता और कमाता कहां से है। <laughs> उल्टा मुझे एक नौकर रखना पड़ता जो दिन में हर 5 मिनट के बाद मेरे गाल पर कस के जूते मारता। <laughs> दरअसल ये मेरी चालाकी है कि मैं तेरे बाप के पास नौकरी नहीं कर रहा हूं, बल्कि तेरा सड़ियल बाप 20 साल से मेरी नौकरी कर रहा है। वो कस के थप्पड़ मारता है और मेरी खुजली मिटाता है और साथ में पैसे भी देता है मेरी भूख प्यास मिटाने के लिए। बेवकूफ, अब तुम ही बताओ, दुनिया में इससे वफादार नौकर कहीं किसी को मिल सकता है? नहीं। मगर अगर तेरा बाप ये समझता है कि मैं उसकी नौकरी करता हूं तो वो सयाना नहीं, बहुत बड़ा बेवकूफ है।
अच्छा, तो मैं बहुत
<laughs> क्या है, क्या है?
बड़ा बेवकूफ है।
आप चंडीदास जी नमस्ते।
हम नहीं समझते।
माफ करना, मेरी काली जबान से कुछ बदतमीजी के शब्द टपक पड़े। मारिए, कस के मारिए।
नहीं मेरे प्यारे लोबान, मेरे कदरदान, मेरे उगालदान, मेरे शराफत के पानदान, आज से मारना बंद।
नहीं, ये आप क्या कह रहे हैं?
बिल्कुल सही कह रहा हूं। अब तू मुझे पीठ पीछे तो क्या, अगर सामने भी खड़ा होकर गाली देगा ना तो मारना तो एक तरफ, मैं तुझे छूऊंगा भी नहीं, क्योंकि तुझे जैसे शराफत के पुतले को मारना महापाप है।
क्या कह रहे हैं? नहीं, आप गलत समझ रहे हैं। कौन कहता है कि मैं शरीफ हूं? मैं बहुत बड़ा कमीना हूं, कुत्ता हूं, बल्कि कुत्ता भी जिसे कुत्ता कहे मैं वो कुत्ता हूं।
हाँ वो तो मालूम है। अच्छा
आपकी थाली में खाकर आपकी पतीली में छेद करता हूं। मारिए।
नहीं, अब तुम किसी भी चीज में छेद करो मगर मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, क्यों तुम शरीफ खानदान के चश्मो चिराग हो और मैं थप्पड़ मारूंगा तो चिराग बुझ जाएगा, इसलिए नहीं बुझाऊंगा।
अरे बेवकूफ, मारना, मूर्ख, उल्लू का पट्टा, कमीना, कुत्ता, सड़ा हुआ हाथी, उल्लू।
आहा वाह क्या बात है। आहा वाह आहा, ऐसी तारीफ मेरी आज तक किसी ने भी नहीं की।
एक थप्पड़ नहीं मार सकता कंजूस।
बिल्कुल नहीं मारूंगा।
<laughs> मैं एक थप्पड़ की भीख मांगता हूँ।
आहा, मैंने भीख देना बंद कर दिया है,
अरे एक थप्पड़ का सवाल है बाबा।
जैसे तेरे बाप का माल है बाबा।
रहम रहम महाबली थप्पड़ दे।
तू कहाँ चली?
वो देखो, वो रही तुम्हारी प्यारी सहेली और हमारी कंचन भाभी।
हाय कंचन।
हाय हाय।
हाय कंचन। अरे ये क्या, तुम खेत में काम कर रही हो?
हम लोग मुंबई जा रहे थे, सोचा तुम्हें भी साथ ले चले।
लेकिन जब तुम्हारी हवेली पहुंचे तो पता चला कि किसी अनपढ़ गंवार जानवर जाहिल के साथ तुम्हारी शादी हो गई है, और वो भी तुम्हारी मर्जी के खिलाफ।
सुनिए, इन्हें मजदूरों की तरह काम मैं करवा रहा हूं और वो अनपढ़ गवार जाहिल जानवर मैं हूं। इस जानवर को रवि कहते हैं।
तुम्हें शर्म आनी चाहिए।
किस बात की?
एक पढ़ी लिखी एडुकेटेड लड़की से गंवारों का काम करवा रहे हो, उसकी काबिलियत को बर्बाद कर रहे हो।
अच्छा, अगर पति पत्नी को दफ्तर में काम करवाता तो पत्नी की काबिलियत का सही इस्तेमाल होता, क्यों?
बिल्कुल, वरना एजुकेटेड होने का फायदा क्या? हाँ?
ऐसे गर्दन झटकाने से सच्चाई झूठ में नहीं बदल जाएगी। अगर तुम जैसे पढ़े लिखे ऑफिसों में काम करने के बजाय इस देश की धरती पे खेती करें तो ये महान देश खिल उठेगा, हरा इनकलाब आएगा। आज ये देश गरीब है, कल ये सोने की चिड़िया कहलाने लग जाएगा।
My God, now I started talking like that Gandhi.
Don't you utter that name without respect. Consider yourself lucky that you are born on this pious land where the noble Atma had taken birth. You ill-informed brats, you don't deserve to be called Indians. You should be thankful to God that we work hard in the burning sun to grow crops for you worthless creatures. Now get lost and don't step on this land again with your dirty feet. Get lost!
तुम पढ़े लिखे हो?
नहीं, सिर्फ पढ़ा हूं, लिखा नहीं, क्योंकि मैंने कलम की बजाय हल पकड़ लिया।
अरे बाप रे, इसने तो सबकी छुट्टी कर दी। कंचन गई काम से, नहले पे दहला निकला।
तुझको सिखाऊं। ना ना बाबा ना बाबा मैं ना आऊं। चल प्यार करना मैं तुझको सिखाऊं। ना बाबा ना बाबा ना बाबा ना बाबा मैं ना आऊं।
रात होती है आसमां पे तारों की, बारात होती है, बारात होती है।
चल दिन में, चल दिन में, चल दिन में तारे मैं तुझको दिखाऊं।
ना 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 बाबा, ना बाबा मैं ना आऊं।
चल दिन में तारे मैं तुझको दिखाऊं।
ना बाबा, ना बाबा मैं ना आऊं। चल सैर गुलशन की तुझको कराऊं।
ना बाबा, ना बाबा मैं ना आऊं। जिंदगी जिंदगी ले लेके तेरा नाम गुजरेगी, इस तरह कैसे भला ये शाम गुजरेगी, ये शाम गुजरेगी।
चल तुझको, चल तुझको, चल चल तुझको मंदिर में दर्शन कराऊं।
ना बाबा, ना बाबा मैं ना आऊं।
चल तुझको मंदिर में दर्शन कराऊं।
ना ना बाबा, ना बाबा मैं ना आऊं। चल प्यार करना मैं तुझको सिखाऊं।
ना ना बाबा, ना बाबा मैं ना आऊं। चल सैर गुलशन की तुझको कराऊं।
ना बाबा, ना बाबा, ना बाबा, ना बाबा मैं ना आऊं।
हाँ बाबा, हाँ बाबा,
ए नीलम, कहाँ खो गई? क्या हो गया तुझे?
मैं रवि और कंचन की मोहब्बत के सपने देख रही थी। वाह क्या जोड़ी है।
सपनों की दुनिया से निकल, वरना ट्रेन निकल जाएगी।
भाभी, भाभी, माँ, ये तो आग की तरह तप रही है।
ओह हाय राम, अब क्या होगा? रवि क्यों बेचारी पर खामखा जुल्म कर रहा है? बड़े घराने की बेटी है, दौलत की छांव में पली है। तूने तो इस बेचारी को तपती धूप में झुलसा कर रख दिया। खड़े खड़े देख क्या रहा है? जल्दी से डॉक्टर को बुला के ला। जा ना, जा।
भाभी, आपके लिए जोशांदा देसी दवा बनाकर पिला दूं तो आपके माता पिता को बुला लाऊं?
आप अपने घर जाना चाहते हैं?
नहीं, अब तो मैं अपने पिताजी को बिना मुंह दिखाए ऐसे ही मर जाऊं तो अच्छा है।
बेटी को मिलने के लिए इस तरह चोरी छुपे आने की क्या जरूरत है ठाकुर साहब? आपकी बेटी यहां रहती है, आपको उससे मिलने का पूरा अधिकार है। औलाद को दुखी देखकर बाप के दिल पर क्या गुजर रही होगी ये मैं अच्छी तरह जानता हूं, क्योंकि मेरी भी मां है, बाप है, बहन है और दिल भी।
बुखार ज्यादा है, थोड़ी थोड़ी देर से कपड़े को नमक के पानी में भिगोकर इनके सर पर रखिए। बुखार कम नहीं हुआ तो फिर मुझे बुला लीजिए।
आइए छोटे ठाकुर आइए।
मुझे कंचन से मिलना है।
जी हाँ, अंदर आके मिलिए ना।
मैं सिर्फ मिलने नहीं आया हूं, बल्कि उसे अपने साथ ले जाने के लिए आया हूं।
आप उन्हें इस हालत में कैसे ले जा सकते हैं? तेज बुखार की वजह से नीम बेहोशी की हालत में है।
वो किसी भी हालत में हो, मैं उसे यहां से लेकर जाऊंगा। उसे यहां मरने नहीं दूंगा। अगर उसे मरना है तो हमारे घर में मरे, इस दम घुटने वाले झोपड़े में नहीं।
तो फिर आप यहीं रुकिए। इस वक्त माँ और भैया घर पर नहीं है, वो आ जाए उनसे पूछ लीजिए, उनसे इजाजत लेकर आप भाभी को ले जा सकते हैं।
अपनी बहन को ले जाने के लिए मुझे किसी की इजाजत की कोई जरूरत नहीं।
और उनकी इजाजत के बिना अपनी भाभी को ले जाने की इजाजत तो मैं भी नहीं दे सकती।
तू कौन होती है मुझे रोकने वाले?
मैं कौन होती हूँ ये आप अच्छी तरह जानते हैं, बताने की जरूरत तो नहीं है।
जानता हूं, अपने पति की ठुकराई हुई औरत, अपने मनहूस साय से खुद के घर को बर्बाद करने वाली मनहूस औरत है तू।
पहले चौखट से कदम बाहर निकालिए, रास्ता वहां है।
बकवास बंद कर, हट।
जब तक तुम अपने दिल से मुझे पति स्वीकार नहीं करोगे तब तक मैं तुम्हें नहीं छूंगा। अपनी मां के charanon ki saugandh.
बस करो, मैं आपकी इतनी देखभाल और प्यार की हकदार नहीं हूँ। मुझे मर जाने दो।
ऐसा मत कहो, पगली कहेगी, तू अभी बच्ची है। हर माँ अपने बच्चों से तंग आकर इस तरह नाराज हो जाए तो दुनिया का कोई बच्चा बड़ा हो ही नहीं सकता। मैं बीते हुए कल को भूल चुकी हूँ, तू भी भूल जा, बिल्कुल भूल जा।
माँ जी, कितना बड़ा दिल है आपका। मैं अपनी हरकतों पे बहुत शर्मिंदा हूँ। हो सके तो अपनी इस गुनहगार बहू को क्षमा कर दीजिए। मैं जिस घर में बहू बनकर आई हूँ, ये घर घर नहीं मंदिर है, और आप हमारे लिए भगवान हैं।
मेरी बच्ची।
माँ जी।
माँ, मैं भैया को जाके बता कर आती हूँ कि भाभी ठीक हो गई।
क्यों रे चमक चल लो, उस दिन तो बड़ी सती सावित्रियों जैसे बातें कर रही थी, अब आधी रात को कहां से और किस यार से मिलकर आ रही हो?
जबान संभाल कर बात करो शक्ति सिंह, मैं अपने भैया को तलाश कर रही हूँ।
वो कमीना भी कहीं गुलछर्रे उड़ा रहा होगा।
छी, कुत्ते कहीं के। मेरे भैया ने तुम्हें इस तरह मुंह से गंदे शब्द निकालते हुए सुन लिए ना तो तुम्हारी जबान काट देंगे।
अरे जा जा जा, अपने भाई का हुआ मत बना। अजब तेरी कुदरत, अजब तेरा खेल, छुछुंदर के सर में चमेली का तेल। अरे तेरा भाई कौन सा गैरतमंद इंसान है जो आधी रात को रंग रलियां बनाने के लिए तुझे बाहर छोड़ देता है और खुद चादर ओढ़ कर सो जाता है। मरना तो उस हराम के पिल्ले को चाहिए, और वो भी चुल्लू भर पानी में। अब मैं इस अपमान को तेरी साड़ी के साथ पहुंचूंगा। चल एडवर्ड गो।
तूने मेरे मुंह पे थूका था, थूका था ना? अब ये हुलिया लेकर गांव के अंदर जा, हर गली हर घर का आदमी तेरे मुंह पे थूकेगा। तेरे भाई ने मेरी बहन की इज्जत को उछाला था, मैं उस हरामजादे की इज्जत को मट्टी के अंदर मिला दूंगा। हमारे खानदान का सर झुकाया था उसने, अब उस कमीने का सर झुक जाएगा जब उस हुलिया के बारे में ना किसी से कुछ कह सकेगा और ना खुद सह सकेगा। हमारे खानदान पर जो कीचड़ उछला था, आज उसका बदला पूरा हो गया। Come on Edward.
Lakshmi, Lakshmi, क्या किया तूने? हजारों लोगों के पेट में आग लगा दी।
ये आग उस आग के मुकाबले में कुछ भी नहीं है भैया, जो उस पापी ने मेरे मन में लगाई है। गरीब घास फूस की झोपड़ी में अपनी इज्जत को बचा कर रखता है, लेकिन आज उस शैतान ने बेइज्जती की आग फेंक कर हमारी झोपड़ी की इज्जत को जलाने की कोशिश की है। और जब तक मैं इस अग्नि में नहा न लूं, मेरे मन की आग नहीं बुझेगी।
लक्ष्मी, कौन है वो? किसकी बात कर रही है तू?
वो ऊंची कोठी में रहने वाला नीच इंसान तुम्हें जलील करने के लिए, तुम्हारा सर नीचा करने के लिए हाथ में कुत्ते की जंजीर लिए वो कुत्ता आया और दोनों कुत्तों ने मिलकर मेरी साड़ी को तार तार कर दिया। भैया, उसने तुम्हारी बहन की इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की।
ये मशाल मुझे दे। मैंने अगर उसको और उसके खानदान को जलाकर राख न कर दिया तो मैं अपनी मां का बेटा नहीं।
भैया नहीं, भैया नहीं, उस आग के शोले में तुम्हारी बहन की इज्जत भी जलकर राख हो जाएगी। आज तक मैं एक ही आस पर जी रही हूँ कि कभी तो मेरे पति का दिल बदलेगा, उन्हें अपनी गलती का एहसास होगा, मुझे स्वीकार करके अपने घर ले जाएंगे। लेकिन तुम्हारी लगाई हुई आग इस गांव में तो क्या आसपास के 50 गांव में मुझे बदनाम कर देगी। फिर वो मुझे कभी स्वीकार नहीं करेंगे और तुम्हारी बहन सुहागन होते हुए भी विधवा की मौत मर जाएगी।
लक्ष्मी, लक्ष्मी, लोग इसी तरफ आ रहे हैं। अगर तू चाहती है ये बात किसी को मालूम ना हो तो जल्दी यहां से भाग जा।
और तुम?
मेरी परवाह मत कर, वरना सबको पता चल जाएगा। जा तू भाग जा लक्ष्मी, भाग।
नहीं,
तुझे मेरे सर की कसम, भाग।
अच्छा, तो ये आग तूने लगाई है?
हाँ, ये आग लगाकर मैंने तेरी चिता तैयार की है।
मारो साले को।
हाय राम, आग!
मां, मां, मां।
कुत्ते, ये आग किस कुत्ते ने लगाई है? इस कुत्ते ने।
अबे चल। अरे भैया ये आग तूने लगाई।
हाँ आग लगाई है, हाँ मैंने आग लगाई है। देख क्या रहे हो? ले जाओ इसे और पंचायत के सामने खड़ा कर दो। ले जाओ इसे, चल साले कुत्ते।
अरे ये क्या, ये खड़े खड़े सब मुंह क्या देख रहे हो? कोई पूछे इस कमीने से कि मैंने क्या बिगाड़ा था इसका, इन गांव वालों ने क्या बिगाड़ा था इसका कि मेरे अनाज के साथ साथ इन बेचारे गांव वालों का अनाज भी जला डाला इसने। कोई पूछे इससे।
अरे बोल, चुपचाप क्यों खड़ा है? बोल, क्यों आग लगाई थी तूने गोदाम में? क्या कसूर था ठाकुर साहब का? क्या पाप किया था इन्होंने?
वो क्या पाप था सिर्फ मैं जानता हूं, मेरा भगवान जानता है और पाप करने वाला जानता है। मैं उस घिनौने पाप का जिक्र अपनी जबान पर लाना भी नहीं चाहता।
कौन सा पाप, किसने किया पाप है? मुझे बता। अरे मुझसे बात कर कमीने, नजरें झुकाए क्यों खड़ा है तू?
नजरें झुकाकर इसलिए खड़ा हूं कि मेरी आंखें तुम्हारी मनुष्य शक्ल देखना नहीं चाहती।
देखो साले हरामखोर को, एक तो रंगे हाथों पकड़ा गया, फिर भी ना तो उसका घमंड कम हुआ ना इसकी चर्बी कम हुई।
गरीबों के शरीर पर तुम दौलत वालों ने चर्बी छोड़ी कहां जो कम होगी? गरीबों का खून चूस कर चर्बी तो तुम लोगों ने अपने शरीर पर चढ़ा रखी है। लेकिन याद रखना, जब तुम लोग मरोगे तो तुम्हारी चिता की आग बनकर तुम्हारी मनुष्य चर्बी तुम्हें जलाने से इनकार करेगी। जंगली जानवर और कुत्ते तुम लोगों को नोच नोच कर खाएंगे।
देखा है अपने बेटे की जहरीली जबान को? अरे ये तेरे सामने तेरे मालिक का अपमान करता जा रहा है और तू खड़े खड़े सब कुछ सुन रहा है। तू है तेरी वफादारी पर।
नहीं मालिक, आप हुक्म दीजिए, आप जो कहें वो सजा मैं इसे देने को तैयार हूं मालिक।
अगर मैं तुम्हारी जगह पर होता तो शंकर से इसे इतना मारता इतना मारता कि साथ मरा कर देता, और तब तक मारता रहता जब तक ये उसकी वजह नहीं बता देता और अपने किए की माफी नहीं मांगता।
सांस ले लीजिए पिताजी, थोड़ा पानी पी लीजिए, आप थक गए हैं।
बहुत हो गया नाटक, तू हट बुढ़े।
ठहरो, तुम कौन होते हो इन्हें इस तरह सजा देने वाले?
और तू कौन होती है इसकी तरफदारी करने वाली?
मैं कौन होती हूँ? तुम्हारे पिता ने एक जुआ खेलकर इनके और मेरे बीच एक रिश्ता कायम किया था, याद है ना? उस रिश्ते के हिसाब से मैं इनकी पत्नी लगती हूँ।
चल हट, बड़ी आई पत्नी बनने वाली।
ठहरो, तुम्हें इसका खून बहाने का कोई हक नहीं है।
चंडीदास, ये तुम कह रहे हो?
हाँ, मैं कह रहा हूं,
जानते हो कितना बड़ा अपराध किया इस कमीने ने?
जानता हूं, और यह भी जानता हूं कि वो कौन कमीना है जिसने अपराध किया है, और यह भी जानता हूं कि यह गैरतमंद इंसान बेगुनाह होते हुए भी अपनी जबान बंद किए तुम्हारा हर जुल्म सहता जा रहा है।
क्या बकवास कर रहे हो तुम?
बकता नहीं हूं बल्कि फरमा रहा हूं, और अगर मेरा फरमाना तुम इस दामू की जबानी सुनोगे तो तुम्हारे पैरों तले की जमीन फट जाएगी और पूरे धस जाओगे उसके अंदर।
कोई अपनी जबान नहीं खोलेगा।
नहीं रवि, मेरी इज्जत रखने के लिए तुमने बहुत कुछ बर्दाश्त कर लिया। लक्ष्मी अगर तुम्हारी बहन है तो मेरी पत्नी भी है। उसकी इज्जत पहले मेरी इज्जत है, बाद में तुम्हारी है, और उसके बाद इन गांव वालों की है जिनकी ये बेटी है।
अरे क्या आपस में पंचायत बनाकर फैसला कर रहे हो? मुझे बताओ कौन बेटी, किसकी इज्जत, किसकी पत्नी?
मैं बताता हूं किसकी पत्नी।
नहीं दामू, कुछ नहीं बताना।
मेरी पत्नी लक्ष्मी, जिसका वस्त्र हरण तेरे जलील और कमीने बेटे ने किया है। रात के अंधेरे में मेरी पत्नी की आबरू को अपने हवस की आग में जलाने की कोशिश की, इसलिए मेरी पत्नी ने जलकर तेरे गोदामों में आग लगा दी। अबे हरामजादे नामर्द की औलाद, एक मजबूर लाचार औरत के साथ जोर आजमाई करता है। अगर तू मर्द है और ये मूछ दुनिया को धोखा देने के लिए नहीं रखी है तो ले, ये तेरे सामने खड़ी है, छू कर बता इसे हरामजादे, छू कर बता।
दामू नहीं, दामू, कानून को अपने हाथ में मत लो।
इस हरामजादे को मारे बगैर नहीं छोड़ूंगा मैं। इस कुत्ते को सजा दिए बगैर नहीं छोड़ूंगा रवि।
इसे सजा मिलेगी, सारे गांव के सामने मिलेगी। ठहरो तुम, चलो ठाकुर, उठाओ ये कोड़ा और उधेड़ दो इसकी खाल, मारो इसको, इसकी रगों से इसका पापी खून निचोड़ डालो। सोच क्या रहे हो, तुम्हें सजा देनी होगी इसको, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले तुमने एक बेगुनाह बेटे को उसके बाप के हाथों पिटवाया है। तुम्हें अपने गुनहगार बेटे को सजा देनी होगी। चलो ठाकुर उठाओ, उठाओ, बस इतना इंसाफ करना जानते हो तुम। गोविंद, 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 तुम सारी जिंदगी इन शैतानों की वफादारी करते रहे और आज उसी वफादारी के बदले इन्होंने तुम्हारी बेटी के दामन पे हाथ डाला है। आज मौका है गोविंद, अपनी वफादारी की कीमत वसूल कर लो इन शैतानों से। आगे बढ़ो, वरना कल कोई बाप अपनी बेटी की इज्जत नहीं बचा सकेगा, कल कोई भाई अपनी बहन की आबरू नहीं बचा सकेगा। आगे बढ़ो गोविंद, चलो गोविंद आगे बढ़ो।
ठाकुर, आज तक तेरी हर ठोकर में सहता रहा, तेरा हर जुल्म हुक्म की तरह सहता रहा। जहां तेरा पसीना बहा वहां मैंने अपना खून बहाया, और आज तेरे इस नापाक खून ने मेरे खून की ये इज्जत की, मेरी बेटी की इज्जत लूटने की कोशिश की। चल चल उठा हंटर और मार इसे, कस के मार, जैसे मैंने आज अपने बेगुनाह बेटे को मारा है। चल उठा हंटर, मार।
नहीं दामू, ठहरो। बड़े आदमी का चोला पहनकर बड़ेपन का ढोंग रचाने वाला इंसान अगर छोटी हरकतें करे तो जरूरी नहीं कि उनसे बदला लेने के लिए हम भी छोटे बन जाएं और इंसानियत को भूल जाएं। अरे ये काहे के बड़े हैं, इनके पास तो बहुत दौलत है जो कभी भी खत्म हो सकती है, चोरी हो सकती है। लेकिन हम गरीबों के पास तो इज्जत की दौलत है, शराफत का खजाना है जो ना कभी खत्म हो सकता ना चोरी हो सकता है। हम इनकी तरह शराफत के गरीब नहीं, हम बहुत अमीर हैं और आज हम अमीर इन शराफत के गरीबों को माफ करते हैं, यही इनकी सजा है। भाइयों, मेरी तरफ से इन लोगों को माफ कर दो। हाँ, और जाओ अपना अपने घर जाओ।
चल लक्ष्मी, घर चल।
मेरा सारा शरीर जख्मों से भरा हुआ है और तुम मुझे छू रही हो।
हाँ, क्योंकि तुमने मुझे ना छूने की अपने माँ के चरणों की जो सौगंध खाई थी, आज तुम्हें खुद छूकर मैं तुम्हें उस सौगंध से आजाद करती हूँ।
सच?
कसम से।
खाओ मेरे सर की कसम।
नहीं, तुम्हारे चरणों की सौगंध।
चल सैर गुलशन की तुझको कराऊं।
ना बाबा ना बाबा मैं ना आऊं।
चल चल सैर गुलशन की तुझको कराऊं।
ना ना बाबा।